नमस्ते Shantanu जी, कैसे हैं?
नमस्ते नमस्ते अरुण भाई, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बताएँ।
थोड़ा सा नज़दीक आ जाइए।
जी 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 जी।
हाँ ये हाँ, अब पता चल गया होगा आपको थोड़ा आवाज़ भी।
<laughs> ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं।
हाँ और कैसा है?
बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
आपकी नई पुस्तक आ गई है the monk who transformed Uttar Pradesh.
ji जी जी जी।
आप भी दिखा दीजिए, ये हिंदी में भी अनुवाद है।
और इसका हिंदी हिंदी अनुवाद भी है, एक योगी जिसने बदला Uttar Pradesh. और आपको मज़ा आएगा उसकी अगर आप टैग लाइन भी पढ़ें एक बार।
और
पहले आप
हाँ how Yogi Adityanath change UP वाला भैया abuse to a badge of honour.
हाँ मतलब मैं हिंदी में कहूँगा तो योगी Yogi Adityanath के Uttar Pradesh में यूपी वाला भैया एक गाली नहीं पर सम्मान है।
हाँ।
और मोहनदास पाई जी जो इन्फोसिस के डायरेक्टर थे, आयरन कैपिटल चलाते हैं, उन्होंने इसका फॉरवर्ड भी दिया है।
जी जी। तो इस पे तो बात करेंगे, लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा था कि आपके बच्चों का आप होम स्कूलिंग करते हैं तो वो मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगा।
जी। जी जी।
वैसे तो आ, मेरा आइडिया था कि किसी से बात करें जिनको होम स्कूलिंग की policy वाले तो बहुत मिल जाते हैं जो एडवोकेट करते हैं, पर आप तो एक्सपीरियंस, मतलब आप तो खुद ही होम स्कूलिंग कर रहे हैं अपने बच्चों का, तो कोविड में तो आपको महसूस ही नहीं हुआ होगा ना बच्चों को ना आपको कि कुछ बदला है।
जी जी। जी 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 जी। जी। कुछ बदला है।
तो कैसा एक्सपीरियंस है और क्या रिकमेंड करेंगे?
जी। देखिए, कोविड में तो अरविंद भाई पूरे विश्व ने होम स्कूलिंग करी अपने बच्चों की ना, लेकिन होम स्कूलिंग का थोड़ा मिसनोमर है वो वर्ड।
हाँ। हम्म।
ऐसा नहीं है कि घर पे पढ़ाने को होम स्कूलिंग कहते हैं कि वही पढ़ाई जो स्कूल में हो रही है उसे आप घर से कर लें, जूम से कर लें, टीचर घर बुला के कर लें, उसको होम स्कूलिंग नाम से ऐसा लगता है ना।
हम्म। हम्म।
वो नहीं, होम स्कूलिंग का मतलब है स्कूल की जो एक सेट व्यवस्था है उससे अलग।
हम्म।
देखिए, स्कूल में आप दो तीन चीज़ें डिसाइड नहीं कर सकते। स्कूल कब शुरू होगा क्या आप डिसाइड कर सकते हैं? नहीं।
नहीं।
स्कूल कब खत्म होगा आप डिसाइड कर सकते हैं? नहीं। स्कूल में क्या पढ़ाया जाएगा क्या आप डिसाइड कर सकते हैं? नहीं। स्कूल में कौन पढ़ाएगा ये आप डिसाइड कर सकते हैं? नहीं। तो मतलब केवल आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आप कौन से स्कूल में एडमिशन ले रहे हैं, इसको छोड़ के आप कुछ डिसाइड नहीं।
बिल्कुल।
आप आठ बजे जाएंगे, पहला टीचर, पहली क्लास किसकी होगी, दूसरी क्लास किसकी होगी, क्या पढ़ाया जाएगा, क्या पढ़ाया जाएगा तो, तो स्कूल भी ज़्यादा नहीं डिसाइड कर सकता, वो बोर्ड डिसाइड करता है।
हम्म।
तो सब कुछ सेट है। अगर आपको नहीं पढ़ने का मन है, वो आपको मान लिया म्यूज़िक पढ़ना है बस, आपको मान लिया क्रिकेट खेलना है बस, आपको मान लिया आर्ट करनी है, कर्नाटिक म्यूज़िक सीखना है, आपको संस्कृत सीखनी है, आपको वेद उपनिषद पुराण महाभारत रामायण सीखनी है, तो वो एक्स्ट्रा करिकुलर है। अगर मैं लता मंगेशकर से कहूँ कि म्यूज़िक एक्स्ट्रा करिकुलर है, वो चांटा मार के भगा देंगी मुझे। अगर मैं सचिन तेंदुलकर से कहूँ कि क्रिकेट एक्स्ट्रा करिकुलर है, तो वो मुझे भगा देगा ना। तो मतलब हमने ये कर दिया, ये जो चीज़ें हैं एक्स्ट्रा करिकुलर है।
हम्म।
करिकुलम तो मैथ्स है, साइंस है, सोशल साइंस है, मतलब जैसे मैथ्स साइंस पढ़ के ही सारे लोग क्या कर दिए ना। देखिए, सब कुछों को वो भी पढ़ना है, लेकिन स्कूल एक स्पेस नहीं अलाउ करता है, वो एक रिजिड स्ट्रक्चर है, उसमें जो पढ़ना है वो ही पढ़ना है।
हम्म।
तो यहाँ पे मुझे थोड़ा डिस्कनेक्ट था। जो लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं उनसे पूरा सम्मान है, वो भी अच्छी बात है, लेकिन तो मेरा बालक जो बड़ा है साढ़े आठ साल का, अभिराम उसका नाम है, बेटी तो छोटी है नक्षत्रा, वो तो तीन साल की है, वैसे भी स्कूल गोइंग एज की नहीं है वो।
हम्म।
तो जो अभिराम है साढ़े आठ साल का, वो आज तक स्कूल नहीं गया कभी। वो कर्नाटिक म्यूज़िक सीखता है, वोकल, वो कर्नाटिक वायलिन सीखता है, वो संस्कृत की एक करता है, चेस सीखता है, बाकी खेलता है बहुत सारा, और घर के परिवार के सारे फ़ंक्शन अटेंड करता है, क्योंकि स्कूल का कोई टाइम नहीं तो अभी वो हैदराबाद में है कब पिछले पंद्रह बीस दिन से, क्योंकि उसकी मासी आई हुई है यूएस से, अब वो कहीं और चला जाएगा, फिर वो दिल्ली आ जाएगा, दिल्ली में खेलेगा घूमेगा और अपना पढ़ता भी रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो ये आनंद में पढ़ाई चल रही है और बहुत सीख रहा है,
तो पढ़, पढ़ाई हो जाती है मतलब ऐसा लगता है कि नहीं होती <laughs> कैसे पढ़ाते होंगे?
पढ़ाई बहुत सारी। देखिए मेरे मेरे ख्याल से ना आर्यन, जो ह्यूमन ब्रेन है, ह्यूमन माइंड है, ह्यूमन एटीट्यूड है, बहुत लर्निंग एटीट्यूड है अपने आप ही, है ना।
हम्म हम्म।
देखिए हम भाषा कोई हमें सिखाता है क्या? बेसिक भाषा बोलना हमें कोई सिखाता है क्या? हमें कोई चलना सिखाता है क्या? तो आपको पता है, बल्कि बहुत सारे ऐसे प्रयोग हैं जो छोटा बच्चा होता है बिल्कुल दो तीन महीने का, उसे पानी में डाल दे तो वो तैरेगा, नेचुरल स्विमर होती है ह्यूमन बॉडी।
हम्म।
लेकिन क्योंकि वो एक इनर्शिया आ जाता है ओवर टाइम, जब हम जब तक हम पाँच छः साल की उम्र में पहली बार स्विमिंग करते हैं तो लगता है कि ये तो अलग है।
डर लगता है।
तो learning is natural to human human being. School कई बार ना अगर टीचर आपका बहुत अच्छा नहीं है, और जो मुझे लगता है कि प्राइमरी स्कूल में, चाहे वो प्राइवेट से अच्छे अच्छा स्कूल है, बेस्ट ऑफ द टीचर नहीं है, बल्कि मेरी तो टेड टॉक है इस पर पूरी, why no school for my son, वो लंबा हो जाएगा विषय काफ़ी।
हम्म हम्म।
तो यहाँ पे मुझे डिस्कनेक्ट लगता है कि स्कूल में मैं वो नहीं पढ़ा सकता जो मैं पढ़ाना चाहता हूँ, मुझे स्कूल में वो पढ़ाना पड़ेगा जो स्कूल पढ़ाना चाहता है। ये मेरा डिस्कनेक्ट था।
तो मेरा एक मेरी एक प्रार्थना रहेगी कि क्योंकि आप योगी जी से मिलते रहते हैं तो किस किसी तरीके से होम स्कूलिंग का एक ऑप्शन वहाँ पे स्कूल सिस्टम में हो तो अच्छा रहेगा।
जी। जी। हाँ देखिए होम स्कूलिंग India में लीगल है, हाँ, उसमें मतलब मैं वो लंबा टॉपिक है, लेकिन होम स्कूलिंग लीगल है, तो ऐसा सरकारी स्तर पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
और India में कई सौ कई हज़ार परिवार हैं जो होम स्कूलिंग कर रहे हैं। होम स्कूलिंग के अपने ग्रुप्स बने हैं, दिल्ली एनसीआर में अपने ग्रुप हैं, साउथ में काफ़ी पॉपुलर है, बैंगलोर में, पूना में, हैदराबाद में होम स्कूलिंग के ग्रुप्स हैं। उनके अपने मीटअप्स होते हैं, पाँच पाँच दिन के कैंप्स होते हैं होम स्कूलिंग के।
हम्म।
कोई मैथ्स लेके होता है, कोई साइंस होता है, कोई लाइफ स्किल्स लेके होता है। तो मैं कई में जा भी चुका हूँ अपने बालक के साथ, तो उसकी अपनी विधा है पूरी, एक एक अलग से सेशन कर सकते।
तो ये उसका हम एक एक अलग से एपिसोड करेंगे।
जी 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 जी।
तो योगी जी पे आते हैं। अ, तो कैसे बदला Uttar Pradesh, इसमें मैं एक बताऊँ तो मैं 2019 में Uttar Pradesh में चार पाँच सीटें थी जो हमने कवर की थी इलेक्शन से पहले, लोकसभा से पहले।
हम्म। अच्छा, लोकसभा चुनाव में जी।
तो उसमें ये मुझे लगा कि यहाँ पे सिर्फ मोदी फैक्टर नहीं है, उतना ही प्रभावी योगी फैक्टर भी काम कर रहा है। तो उसमें सबसे बड़ा था of course law and order, crime काफ़ी कम हो गया था। और जिस तरीके से वेस्टर्न यूपी में खासकर जब आप बात करते थे तो कहते कि बाहर नहीं जा पाते थे सात आठ बजे के बाद, मतलब महिलाओं का तो छोड़ ही दीजिए, आदमी नहीं जा पाते थे।
जी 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 बिल्कुल ठीक है। आदमी अच्छा बात
तो इस तरीके का माहौल था, एक क्राइम का था, एक रोड अच्छे बन रहे थे उस समय तो खैर कम था, लेकिन काफ़ी तेज़ डेवलपमेंट हुआ है।
जी।
तीसरा ये था कि एक रेजुविनेशन हो रहा था। जैसे अयोध्या में मैं गया था तो वहाँ पे काफ़ी देखा कि किस तरीके से रोड चौड़े कर रहे हैं, डेवलपमेंट हो रहा है।
जी।
प्रयागराज में गया,
जी।
और कुंभ के समय आप गए और क्या चकित करने वाला काम हुआ था।
कुंभ से पहले बिल्कुल ज़बरदस्त मतलब ट्रांसफॉर्मेशन था।
मैं तो कुंभ में रहा एक महीने प्रयाग
हाँ तो मैं दो बार गया था बहुत ज़बरदस्त मैंने हाँ कुंभ के दौरान तो एक तो वो तो जो जहाँ पे पूरा गांव बसा था वो तो अलग है ही।
कुंभ के दौरान, कुंभ के दौरान गया। बहुत सुंदर बहुत सुंदर बहुत सुंदर। हाँ कुंभ सिटी जिसको बोलते हैं हाँ कुंभ नगरी, वो तो था ही।
बिल्कुल वो तो वो तो है ही। लेकिन जो शहर का जो डेवलपमेंट देखा वो बहुत ज़बरदस्त था।
शहर जो मेन शहर है। हाँ मतलब मैं तो कहूँगा इलाहाबाद या प्रयागराज कम से कम दस साल आगे हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर में उस कुंभ के कारण।
बिल्कुल। अरे मैं मतलब ये कहना चाहिए कि बीस साल पीछे था अभी लेके आए हैं समय इस समय लेके आए।
नहीं, बाकी शहरों से हाँ आगे हो गया।
हाँ बारी बाकी शहरों से।
हम्म।
और हम देखते थे कि अ, हमेशा ना अ, जैसे Uttar Pradesh में यो अ, मुलायम सरकार थी या उससे पहले उसके बाद अखिलेश की सरकार आई तो अ, उन्होंने यहाँ पे जो मथुरा में थोड़ा बहुत विकास किया।
हम्म।
अ, वो चाहे आप किस वो थोड़ा कास्ट एंगल भी आ जाता है कि श्री कृष्ण को अ, यादव मानते हैं तो इसीलिए।
जी जी। जी जी हाँ यादव
लेकिन अयोध्या का बहुत नेग्लेक्ट था तो योगी जी ने वो करेक्ट किया।
प्रयागराज को भी नहीं था।
काशी पे तो अ, प्रधानमंत्री का 2014 से ही फोकस था। तो ये बदलाव थोड़े मोटे मोटे दिख रहे थे।
जी।
पर मैं आपसे पूछना चाहूँगा जो क्राइम का है कुछ बाहर के लोगों को Uttar Pradesh से बाहर के लोगों को ज़्यादा पता नहीं है कि क्राइम एग्जैक्टली किस तरीके का क्राइम राइट?
जी। जी। आ गया। जी।
तो वो क्या बदलाव आया है Uttar Pradesh में?
देखिए, जो मेरा इसमें दस चैप्टर हैं इस किताब में, और जो मेरा दूसरा चैप्टर, जो सबसे बड़ा चैप्टर है, उसकी हेडिंग है हिंदी में, क्यों डरते हैं अपराधी Yogi Adityanath से।
हम्म। हम्म।
हाँ, ये ये चैप्टर है। चैप्टर के स्टार्टिंग में हमने एक आर्ट वर्क भी किया है जो उस थीम को डिपिक्ट करे, इंग्लिश में वाई क्रिमिनल्स फियर योगी।
हम्म।
और ये सबसे बड़ा चैप्टर है, और बड़ा चैप्टर उससे भी समझ में आ रहा है कि नहीं सबसे ज़्यादा काम भी उसमें हुआ है।
हम्म।
देखिए, जब 2017 में योगी सरकार बनी तो सबसे बड़ा चैलेंज जो था उनमें से टॉप पे क्राइम था।
हम्म।
और क्राइम ऐसा नहीं, क्राइम इंस्टीट्यूशनलाइज हो चुका था। इंस्टीट्यूशनलाइज वो मुलायम सिंह यादव ने Uttar Pradesh में किया और लालू प्रसाद यादव ने बिहार में करा। इंस्टीट्यूशनलाइज मतलब मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद और इस तरह के बहुत नाम, ये दो नाम तो चर्चित हो गए, लेकिन ऐसे हर ज़िले में पाँच पाँच नाम हैं जिनको जेलों में होना चाहिए था।
हम्म।
आ, वो या तो विधानसभा में थे या संसदों में थे। ऐसी स्थिति में पहली चीज़ ये, दूसरा परिवारवाद तो बहुत जघन परिवारवाद था।
हम्म।
और फिलोसफी क्या थी, लड़के हैं गलती हो जाती है, लड़के हैं गलती होती है, छोटा सेंटेंस नहीं है। देखिए, वो बोलने के बाद अगर आप अपनी राजनीति कंटिन्यू कर पा रहे हैं, मतलब ये ब्रेजन है, मतलब कि मैं तो राजा हूँ, मैं कुछ भी कह सकता हूँ। मतलब कोई मिड स्तर का नेता ये सेंटेंस अगर उसके मुँह से निकल जाए उसकी राजनीति खत्म हो सकती है। लेकिन लड़के हैं गलती हो जाती है, फांसी दोगे क्या? और कब? जब जघन्य रेप हुए हैं दो लड़कियों के, उसके कुछ दिनों बाद ये स्टेटमेंट दिया गया।
हम्म।
तो ये माहौल था वहाँ पे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, वहाँ पे तीन लाख पुलिस की पोस्ट अवेलेबल है और पिछले मायावती, मुलायम जी, मायावती, अखिलेश के काल में केवल डेढ़ लाख भरी हुई थी, अगली डेढ़ लाख भरी नहीं थी। तो पुलिस की प्रेजेंस का एक इकबाल होता है कि अगर पुलिस जो पेटी क्राइम है वो तो पुलिस की वर्दी का आदमी खड़ा है तो उससे ही नहीं होता।
तो क्यों नहीं होते थे पहले? वो भर्ती हुई तीस चालीस हज़ार, वो पूरी करप्ट भर्ती हुई, चार लोग कोर्ट में चले गए, कोर्ट ने देखा है तो ब्लटेंट इसमें गलती हुई है और वो भर्तियाँ कैंसिल हो गई। ऐसा कई बार हुआ। और कुछ आपस में मायावती जी की भर्तियाँ मुलायम ने मना कर दी, मुलायम की मायावती ने मना कर दी, इस चक्कर में वो भर्तियाँ ही नहीं हो पाई। जैसे योगी शासन आया, उन्होंने देखा है तो इतनी कम पुलिस से तो काम हो नहीं पाएगा। तो उन्होंने पहले तो सारे कोर्ट के जो अगर केस लगा होता है तो सरकारों को डील करना पड़ता है। ये नहीं कह सकता मैं तो अखिलेश का केस है, वो तो कोर्ट केस है, सरकार के ऊपर है तो सरकार को, यूपी सरकार को तो हर पहले छः महीने में देखा कि वो केस पहले ख़त्म हो, उसके बाद भर्तियाँ आई और आज वो डेढ़ लाख, आज क्या मतलब डेढ़ साल दो साल हो गए, वो सारे रिक्रूट हुए बिल्कुल फेयरली, एक भी कोर्ट केस नहीं हुआ उसमें।
हम्म। हाँ तो यूपी सरकार को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। हम्म।
सारे, कोई उसमें जाति धर्म के हिसाब से नहीं, बिल्कुल जो आपकी मेरिट के हिसाब से उनकी सबकी ट्रेनिंग हुई, वो सारे फील्ड में डेढ़ दो साल से।
तो ये सारा सिर्फ इंटेंट का खेल था।
ये केवल इंटेंट का खेल था। हाँ, क्योंकि देखिए नहीं इंटेंट नहीं, ये ट्रा, ट्रांसफ़र पोस्टिंग भर्ती एक बहुत बड़ा रैकेट है, बहुत बड़ा रैकेट है।
अच्छा।
मतलब आप सोचिए अगर चालीस हज़ार भर्ती होनी है, सब पे पाँच पाँच दस दस लाख रुपए या करोड़ों रुपए लिए जाते तो करोड़ों रुपए की इंडस्ट्री थी Uttar Pradesh में।
हम्म।
आपको पता है हरियाणा के एक पूर्व सीएम केवल अपने इलाके के खास टीचरों को भर्ती कराने के लिए जेल गए थे।
हम्म।
तो ट्रांसफ़र पोस्टिंग छोटी चीज़ नहीं है, संख्या बहुत बड़ी है, क्योंकि दस दस हज़ार, दस हज़ार इंटू एक लाख, दस हज़ार इंटू पाँच लाख, कट कई कट कई लेवल तक जाता, तो एक पूरा सिस्टम था।
और वो कट सब तक जाता है ना ऊपर तक। हम्म।
तो पुलिस की भर्ती हुई।
हम्म।
दूसरा, हर जिले के ऑर्गेनाइज्ड जो गैंग्स थे उनको, एक तो होते हैं जो पेटी क्रिमिनल होते हैं, एक होता है जो इंडिविजुअल क्रिमिनल होते हैं, एक होते हैं ऑर्गेनाइज्ड गैंग।
हम्म।
मतलब ये कार काटने का काम करते हैं, कार चोरी के वाले हैं, ये भू माफिया हैं, ये ये हैं, ये ये हैं, ये चीटिंग माफिया हैं, ऐसे कई इंस्टीट्यूट, मतलब चीटिंग कराने वाला पूरा गिरोह था। कोई पेपर लीक कराएगा, कोई सॉल्वर बन के जाएगा, ऐसे जितने भी ऑर्गेनाइज क्राइम थे उनको आइडेंटिफाई किया गया।
हम्म।
हर जिले में पाँच पाँच दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस नाम देखा गया कि वो जेल में है नहीं है। कुछ ऐसे लोग थे जिन पे एफ I R नहीं हुई आज तक कभी, बिल्कुल ब्लेटेंट केस है। कुछ ऐसे हैं जो जेलों से भाग गए, कुछ ऐसे हैं जो कोर्ट रूम से भाग गए, या एफ I R हुई है कभी अरेस्ट ही नहीं करा गया क्योंकि दबाव इतना था ऊपर से।
हम्म। हम्म।
ऐसे सब लोगों को सूचीबद्ध करा गया, चार पाँच हज़ार लोगों को, और उनके पीछे दबिश दिलाई गई।
हम्म।
जो पकड़, जो ऐसे नॉर्मली पकड़े गए उनको पकड़ लिया गया। जहाँ पे काउंटर अटैक हुआ वहाँ पे गोलीबारी हुई, डेढ़ सौ दो सौ लोग मारे गए, उसमें बहुत सारे लोग पकड़े गए और उन पे फिर अच्छे मुकदमे चले। तो ये जो हुआ, जब हर ज़िले में देखा जो छः बड़ी बड़ी गैंग थी, सात बड़ी बड़ी गैंग थी, वो न्यूट्रलाइज हो चुकी हैं, तो बिजनेस आने लगा वापस फिर। क्योंकि देखिए बिजनेस कभी अनसेफ प्लेस में नहीं आएगा।
हम्म।
जहाँ लॉ एंड ऑर्डर का इशू है, जहाँ मेरा एम्प्लॉय सेफ नहीं है, जहाँ मेरा पैसा सेफ नहीं है, तो ये फिर बहुत सारे नए प्रयोग हुए।
हम्म।
मिशन शक्ति बना, जैसे हर थाने में एक कांच का रूम बनाया गया और महिला पुलिसकर्मी बिठाई गई। कांच का रूम इसलिए से दिखता रहे बाहर से, कुछ गड़बड़ ना हो अंदर। जहाँ पे महिला बिल्कुल एक दरवाज़ा बंद करके, क्योंकि वो प्राइवेसी भी चाहती है, एक महिला सुन पाए इसका केस, उसके साथ कुछ उत्पीड़न हुआ है जिसको वो खुल के बता पाए, और कांच का कमरा जिससे कुछ आगे पीछे ना हो पाए, ऐसे बनाए गए हर जगह।
हम्म।
अलग अलग तरह की फ़ोन लाइंस बनाई गई, उन पर उनको जो सौ नंबर थी उसको एक सौ बारह तो नामकरण करा गया, कन्फ्यूजन होता था, लेकिन उसकी जो एवरेज टाइम थी पहुँचने की फ़ोन के बाद वो थी तीस मिनट बत्तीस मिनट, वो हो चुकी है आठ मिनट दस मिनट।
अच्छा। ये अ, सरकारी डेटा है या आपने देखा है रियलाइज?
ना ना, ये तो बिल्कुल है, ये तो इस पे इस पे एक दुबई में एक अवार्ड हुआ सारी इंटरनेशनल पुलिसिंग का, उसमें यूपी को थर्ड अवार्ड मिला इंटरनेशनली टाइमिंग के ऊपर कि एक बार पुलिस व्हीकल फ़ोन करने के बाद कितनी देर में पहुंचती।
अच्छा। हम्म।
और अब सारे जिलों का कॉम्पिटिशन लग गया है, किसका साढ़े आठ है तो मैं नोएडा के एक पुलिस वाले के साथ बैठा कि हम इस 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 तिमाही में, इस क्वार्टर में हम लोग नंबर वन है, कभी बरेली नंबर वन है, कभी वो नंबर वन है।
ओके।
तो एक इंटरनेशनल इंटरनल हेल्दी कंपटीशन भी शुरू हुआ। एवरेज टाइम है कि अगर सौ गाड़ियाँ उस महीने में गई तो ऑन एन एवरेज सार सबके समय कोई तीन मिनट में ही पहुंच गई, कोई ग्यारह मिनट में पहुंच गई, तो ऑन एन एवरेज जो टाइम पहले तीस से बत्तीस मिनट हुआ करता था वो आठ से ग्यारह मिनट हो गया।
हम्म। ये शहरों का या गांव में भी पहुंच जाता?
गाँव में भी पहुंच गई, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ व्हीकल्स बढ़ाए गए, पेट्रोलिंग बढ़ गई बहुत ज़्यादा।
पेट्रोलिंग बढ़ गई होगी। हम्म।
फिर कुछ जो बड़े शहर हैं उनमें कमिश्नरेट सिस्टम लाया गया, नोएडा में, ग्रेटर गौतम बुद्ध नगर में कमिश्नरेट सिस्टम लाया गया, लखनऊ में लाया गया, फिर उसके बाद से बनारस कानपुर ले जाने ले जाया गया। जब कमिश्नरेट सिस्टम आता है तो एडीजी रैंक का ऑफिसर आ जाता है आपके पास, जो पुलिस कमिश्नर होता है उसके नीचे जहाँ जिले में एक एसपी होता था वहाँ पाँच पाँच एसपी होते हैं, जो हमने नोएडा में देखा है पिछले डेढ़ दो साल से, जब से कमिश्नरेट सिस्टम में बहुत फ़र्क आया है वहाँ के ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में।
हम्म।
तो बहुत ही स्तर से काम किया गया सोच के कि क्या है, कैसे उसे करना है। आ, तो जो लड़के हैं गलती हो जाती थी वो तो लड़के हैं गलती कर रहे हैं, देखिए, लेकिन अब वो लड़के पकड़े जा रहे हैं, तो अब जो डेटरेंट सेट हो जाएगा, डेटरेंट भी एक बार में नहीं सेट होता है।
हम्म।
जब डेटरेंट सेट हो जाएगा कि भाई अब नहीं क्राइम हो सकता, अब पकड़े जाएंगे, तो वो फिर क्राइम कम होता है जो आंकड़ों में दिख रहा है। एनसीआरबी का जो 2020 का डेटा 2021 में आया, उसने कहा डकैती के आंकड़े, चोरी के आंकड़े, बलात्कार के आंकड़े, उत्पीड़न के आंकड़े, भूमि अधिग्रहण के आंकड़े, सब में सात साल से सबसे निम्नतम नंबर आए हैं सब में। निम्नतम मतलब सबसे कम क्राइम डेटा आया है पिछले सात साल में, पहली बार Uttar Pradesh में।
हम्म।
तो वो डेटा में भी दिखता है, वो निवेश में भी दिखता है, क्योंकि निवेश एक बड़ा अनसेड मैट्रिक्स है। जब भी आपको लॉ एंड ऑर्डर का एनसीआरबी का डेटा मान लिया आप नहीं मानते, सबसे अच्छा डेटा है कि एक पैस, एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर ऐसी जगह पैसा लगाता ही नहीं है जहाँ उसका पैसा अनसेफ हो, जहाँ उसका एम्प्लॉय अनसेफ हो।
हम्म।
तो जब से पहले इन्वेस्टमेंट समिट हुई, उसमें जो इन्वेस्टमेंट कमिट किए गए, फिर वो ज़मीन पे आए, उससे वो परिलक्षित भी होता है। तो ये जो एक क्राइम का सीन था, जैसे आपने कहा वेस्ट यूपी में बहुत ही ज़्यादा था, मतलब जब मैं अपने फील्ड स्टडी पे गया तो मुझे एक बैंकर मिले, उसने कहा कि मुझे तीन बजे घर आना पड़ता था अपनी लड़की को ट्यूशन ले जाने अपनी गाड़ी में, वो साइकिल से, स्कूटी से, रिक्शा से नहीं जा सकते थे ट्यूशन।
तीन बजे दोपहर में?
दोपहर में तीन बजे भी उन्हें अनसेफ लगता था, और कह रहे अब वो अपनी स्कूटी से जाती है, आ, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो बेसिक लिविंग है और ये ईज ऑफ लिविंग है कि भाई अपने शहर में, और ये आगरा शहर की बात बता रहा हूँ, कोई ऐसा नहीं गाँव देहात के, आगरा शहर में बैंकर हैं, बड़े बैंक में, सरकारी बैंक में, उनको ऐसा, ऐसे मल्टीपल एग्जाम्पल्स हैं मेरे पास। मतलब एक व्यक्ति हैं जो काफ़ी धन धान्य वाले हैं, उनके पास बड़ी एक दो करोड़ की गाड़ी है, गनर बैठता है उनके साथ। खैर अगर किसी रिक्शा वाले ने मार दिया और वो अगर अल्पसंख्यक समाज से है और मैंने हल्का सा भी उसको
ये बात मैंने मुजफ्फरनगर में भी सुनी है कि वो सीधा कहता था कि आजम खान को फोन कर दूंगा।
नहीं, आजम खान को तो ठीक है वो बाद में फ़ोन करेगा, अगर आपने इस विंडो नीचे करके कॉलर पकड़ना तो दूर की बात है, हल्का सा कह भी दिया, क्या कर रहा है भाई साहब?
हाँ। हाँ।
दस मिनट में वहाँ पर सौ लोग इकट्ठे हो जाएँगे।
हाँ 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 हाँ।
अब ऐसा नहीं हो सकता, अब ऐसा नहीं हो सकता।
क्योंकि वो वो इस- मेरे को मुजफ्फरनगर में ये बताया था कि इतना ऑर्गेनाइज्ड है ये कि इतनी मतलब दबंगई चलती थी कि वो वो तो करते ही थे कि कोई बोल बोल भी नहीं सकता था ई रिक्शा वाले वाले को।
हम्म। इतनी दबंगई चलती थी, बोल नहीं सकता था।
मतलब इतना इतना हाँ।
हाँ ठीक कह रहे हैं, इतना बिल्कुल बिल्कुल ठीक है वो। और मैंने मल्टीपल एग्जाम्पल ऐसे देखे जब मैं फील्ड पे गया था।
हाँ।
तो इसलिए देखिए, जब इतने सारे लोग कह रहे हैं तो वो परसेप्टेबल तो मतलब मैं कह रहा हूँ कि ये जो चुनाव तो जीत ही रहे हैं Yogi Adityanath और पार्टी, लेकिन केवल लॉ एंड ऑर्डर उसका मतलब अगर फैक्टर देखा जाए तो सबसे बड़ा फैक्टर है, क्योंकि लोगों का जीवन आप सोच सकते हैं, मतलब मैं अपने ही देश में ये नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं ऐसे नहीं बिहेव कर पाऊँगा, मैं रात को नहीं निकल पाऊँगा, मैं ये नहीं कर पाऊँगा, मैं धंधा नहीं कर पाऊँगा क्योंकि फिरौती का कॉल आ जाएगा, मैं बड़ी गाड़ी लेके गया तो दिक्कत हो जाएगी, मेरी गाड़ी चोरी हो जाएगी। मेरठ का एक मार्केट था जहाँ गाड़ी कटती थी, अभी नरेंद्र मोदी ने उसको, अभी वो नरेंद्र मोदी ने उसको एक भाषण में बोला भी, मेरठ में वो वो बंद हुई है, सोतीगंज।
अभी बंद हुई है। हम्म मेरठ में अभी आए थे। हम्म सोतीगंज।
तो ऐसे हम उदाहरण मैंने बहुत सारे अपनी किताब में दिए, सारे नहीं बताऊंगा नहीं तो लोग किताब नहीं पढ़ेंगे।
<laughs> आ, वैसे ये मजाक मजाक बन जाता है कि ठाए ठाए वाला जो मीम बना था याद है आपको?
तो तो लॉ एंड ऑर्डर सबसे बड़ा इशू है, आपने अच्छा बात पकड़ा। बिल्कुल बिल्कुल।
वो खेतों में जा रखे थे <laughs> तो वो ऐसे मतलब कि एक एनकाउंटर प्रदेश भी बोलते हैं लेकिन अल्टीमेटली जब आप देखते हैं कि उसके रिजल्ट जब आते हैं ग्राउंड पे एक तो मासिव एक तो वो होता है कि माफिया लोग तो जो प्रोपेगेंडा चलाएंगे उनका तो नुकसान हो ही रहा है लेकिन लोगों को जितना बदलाव आ रहा है उनके जीवन में मतलब वो बताया नहीं जा सकता कि उसको मतलब वो-
You जी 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 जी। बताया नहीं जा सकता। देखिए मतलब जितने बड़े भूमाफिया थे उनकी सबकी मिला के करीब पैंसठ हज़ार हेक्टेयर ज़मीन ले ली गई वापस, जो उन्होंने अधिग्रहण करी थी गलत तरह से।
हम्म।
करीब 1800 करोड़ की संपत्ति उनकी तोड़ दी गई, हटा दी गई, जिसको कहते हैं बुलडोज़र सरकार है तो।
हम्म।
लेकिन आप हिम्मत नहीं कर सकते थे। इलाहाबाद में एक हाई कोर्ट की थोड़ी दूरी पे अतीक अहमद का इलीगल इंक्रोचमेंट था। आप हिम्मत नहीं, हाई कोर्ट ने सुओमोटो नहीं लिया, हाई कोर्ट बात बात पे सुओमोटो लेता है, हाई कोर्ट ने सुओमोटो नहीं लिया।
हम्म।
और जहाँ तक मुझे याद है शायद उस समय डीएम, जो इस समय नोएडा के डीएम है सुहास, उनको भेजा गया, उन्होंने पूरा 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 कब्जा करा, तोड़ा उसको जो इलीगल था, पेपर दिखाया, कोर्ट में चैलेंज करा इन लोगों ने, कुछ नहीं हुआ क्योंकि पेपर सरकार का दावा बिल्कुल ठीक था। ऐसे जिले जिले में, जिले जिले में, जिले जिले में करा गया।
मैंने तो प्रयागराज में देखा था जब कुंभ में गया था तो जो ओल्ड जीटी रोड जो था जो बिल्कुल बीच में से उसको जीटी रोड गया वो तो डिस्ट्रिक्ट रोड भी नहीं बना मतलब इधर भी अ, अतिक्रमण इधर भी और वो अ, मतलब मैंने गया जब वो पूरे तोड़े हुए थे आधे घर थे दिख रहे थे मतलब आधा घर गायब।
जी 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 जी। एनक्रोचमेंट उधर भी करो। हम्म आधा करके बिल्कुल हाँ, ऐसा लगता है स्लाइस कर दिया हो किसी ने, किसी मक्खन में से बीच में काट दिया, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैंने देखा है, मैंने देखा है।
स्लाइस कर रखा है। हाँ दोनों साइड में ऐसे ही। तो इतना बुरा हाल। हाँ और सभी जगह ऐसा ही होगा। हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल। तो सरकार ने दिखाया कि भाई सरकार सरकार है, अगर आप गलत काम करेंगे तो नहीं रह पाएंगे। तो ये बिल्कुल क्लियर सिग्नल गया, उससे लोगों में, व्यापारी वर्ग में कॉन्फिडेंस आया कि अब मुझे फिरौती नहीं देनी है, अब मैं सरकार को मन से टैक्स पे करूँगा जो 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 देश के प्रदेश के काम आएगा।
हम्म। ये क्राइम का तो खैर बहुत लोगों को पता है लेकिन अ, एक एजुकेशन का जो अ, मतलब चीटिंग रोकने का वो इतना छोटा काम लगता है लोगों को।
जी जी जी। नहीं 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 वो बहुत बड़ा मैं आपको बताता हूँ बहुत बड़ा काम क्यों है।
उसके बारे में बताइए।
ठीक। कल्याण सिंह ने पहली बार चीटिंग के अगेंस्ट में लॉ लाया।
हम्म। जी।
और मुलायम सिंह की सरकार ही तो उन्होंने लॉ हटा दिया। आप सोच सकते हैं कोई चीटिंग का लॉ हटा दे कि चीटिंग होनी चाहिए। अखिलेश ने मंच से मल्टीपल बार मैंने कई बार ट्वीट करा है उनका वो क्लिप काट के। थोड़ी बहुत चीटिंग तो सब करते हैं। चीटिंग से पास हो जाएँगे तो क्या दिक्कत है? ये अखिलेश मन से बोल रहे हैं।
हम्म।
सीएम रहते हुए भी चुनावी रैलियों में आप सोच सकते हैं मतलब एक युवा जिसको युवा मुख्यमंत्री कहा जाता है जो शायद अपनी पढ़ाई भी उन्होंने कहीं विदेश से जाके करी है उसके पैसे कहाँ से आए उनके पास पता नहीं उतने क्योंकि उनको स्कॉलरशिप नहीं मिली थी कोई।
ऑस्ट्रेलिया से। हम्म। हम्म।
आ, और लेकिन वो कह रहा है कि चीटिंग से पास करना तो क्या बड़ी बात है। जब Yogi Adityanath आए तो पता लगा पूरा ऑर्गेनाइज चीटिंग माफिया है और उसके मेथड हैं चार। मैं आप, आपके दर्शकों को बताऊँगा। पहला मेथड है सॉल्वर मेथड कि अरिहंत को वो सब्जेक्ट नहीं आता Shantanu को आता है तो अरिहंत मैं आपका आईडी कार्ड लेके पहुँच जाऊँगा और मैं एग्जाम लिखूँगा उसे कहते हैं सॉल्वर।
हम्म।
तो सॉल्वर का पूरा ग्रुप होता था और उसके चार पाँच लाख रुपए लगते थे कैंडिडेट से चार पाँच लाख रुपए लिए जाते थे सॉल्वर भेजे जाते थे उसके बाद पे वो लगते थे। ये कैसे सॉल्व हुआ? आधार मैंडेट कर दिया आधार वैलिडेट होकर ही होता है वो बंद हो गया। दूसरा होता था मास चीटिंग कि इन्विजिलेटर ने पूरी चीटिंग करवा दी तो उसके लिए चिन्हित करवाए गए कि कौन सा एग्जाम सेंटर होगा।
हम्म।
बहुत दबाव आया एमएलए की एग्जाम सेंटर होता है थोड़े पैसे कमा लेते हैं आप स्कूल भी फेमस हो जाता है।
हम्म।
सीसीटीवी कैमरे लगाए गए पूरा कंट्रोल रूम से मैनेज करा गया जहाँ पे देखा उसको अरेस्ट करेगा सीधे अरेस्ट हुए जहाँ पे भी चीटिंग किसने कराने की कोशिश करी।
हम्म।
दूसरा मतलब तीसरा तरीका तो बड़ा ही गंदा था मतलब जो मेधावी छात्र थे उनका गंदा था। मेधावी छात्र की कॉपी के आखिरी के कुछ पन्ने दूसरे छात्र की कॉपी में चिपका दिए एंड में।
अच्छा।
और मेधावी छात्र के जिसने जिसने सौ में से नब्बे का करा है उसके चार पन्ने निकाल के यहाँ चिपका दिए उसके आगे चालीस मार्क्स इसके बेचारे के पचास साठ ही रह गए। आप क्या करें सारी कॉपी बार कोडेड कर दी आपकी गेम खेल ही नहीं सकते ये वाला।
हम्म हम्म।
और चौथा था पेपर ही लीक हो जाना।
हम्म।
पेपर लीक होने के अगर Uttar Pradesh में पाँच सौ अलग एग्जाम हुए तो चार पाँच में आज भी लीक हुए क्योंकि पेपर अभी हुआ टेट का लेकिन पहले पेपर लीक पहले भी होते थे लेकिन पहले वो पेपर लीक होने के बाद भी एग्जाम हो जाता था।
अभी हुआ अब पिछले।
और कुछ इस बार एग्जाम जैसी पेपर लीक हुआ पूरा एग्जाम रुका लेकिन एग्जाम रुकता है तो देखिए इनकन्वीनियंस तो होती है।
हम्म। बहुत मतलब पंद्रह सोलह लाख बच्चे उनके पेरेंट्स बहुत दिक्कत होती है।
इनकन्वीनियंस होती है। हाँ लेकिन लेकिन आपको ये देखना है कि मैं अनफेयर कर दूं कि भाई उसमें लाखों लोग पास हो जाएंगे जो एबल नहीं है और उससे भी नुकसान होगा।
लेकिन वो रोक जैसे तीन चार मतलब इतना मासिव है मतलब मैं देख रहा था पंद्रह सोलह या बीस लाख लोग बैठते हैं उसमें टीईटी में।
हाँ जी हाँ जी। जी।
मतलब कि, कितना बड़ा वो है बच्चों के लिए उनके पेरेंट्स के लिए क्योंकि वो एक दो साल लगाते हैं साथ में मेहनत करते हैं।
अरे लेकिन लेकिन नहीं बिल्कुल हाँ हाँ लेकिन बस उसका हाइंड साइड भी है कि अगर उसमें ऐसे एक दो लाख लोग पास हो जाएं जो एबल नहीं थे और उसमें जो एक दो लाख सच के लोग थे वो नहीं पास हो पाएंगे तो वो और बड़ा इनजस्टिस होगा। तो लेकिन हाँ बहुत पेपर लीकिंग बहुत मिनिमल हो गई है।
हम्म।
सारे एग्ज़ाम सारे व्हीकल ट्रैक करे जाते हैं जीपीएस से लेकिन उसके बाद भी देखिए चोर तो कई बार पुलिस से आगे बढ़ ही जाता है। अब जो सीबीएसई कई जगह प्रणाली यूज़ हो रही है शायद वो सी प्रणाली यूज़ करनी पड़े। सीबीएसई क्या करती है बहुत सारे अपने एग्जाम्स में सीबीएसई बहुत सारे एग्जाम करवाती है कभी आईआईटी के एग्जाम्स भी करवाए उसने।
हम्म।
वो क्या करते हैं कुछ एग्जामों में बिल्कुल एग्ज़ाम के पहले इनक्रिप्टेड फाइल्स भेजते हैं पेन ड्राइव के थ्रू लास्ट मोमेंट पे और प्रिंटर इंस्टॉल करे जाते हैं एग्ज़ाम वेन्यू में उसी समय प्रिंट होते हैं। सारा ये गेम प्रिंटर के यहाँ से होता है, जहाँ से जहाँ पे वो कॉपियाँ प्रिंट होती हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
लेकिन अब ये भी बड़े बड़े स्तर पर कम हुआ है, उसके कुछ केस बचे हैं जो और शून्य, शून्यता की तरफ़ जाएँगे। तो वो एक रैकेट था बूम चीटिंग माफिया। पहली बार जब ये लगाया गया 2018 में तो बारहवीं का एग्ज़ाम दस लाख बच्चों ने कम भरा पेपर। मतलब पेपर भर दिया, एग्ज़ाम देने नहीं आए, क्योंकि ये पूरा रैकेट था पंजाब से, बिहार से।
हम्म देखा था मैंने। हम्म।
मतलब बिहार में तो अपनी भी चीटिंग चलती थी, मध्य प्रदेश से कई जगह पे जहाँ पे चीटिंग उतनी कॉमन नहीं थी, केवल यूपी में लोग एग्ज़ाम भर का पर्चा इसलिए भरते थे कि यहाँ पे चीटिंग माफिया और हम पास हो जाएँगे।
बहुत सारे मध्य प्रदेश के देख रहा था मैं अलग अलग स्टेट से आते थे लोग एग्ज़ाम देने के लिए।
आते थे केवल एग्ज़ाम भरने, क्योंकि और टीचिंग माफिया जाके वहाँ पे मतलब उनका पूरा बिज़नेस था कि भाई आप यहाँ पे आओ मैं आपको पास करवा दूँगा, तो वो पूरा नेस्त नाबूद हो चुका है।
हम्म। हमारे हरियाणा में आ गए हैं मेरे ख्याल से ये यूपी से भाग के अ, तो हमारे में तो कोई ऐसा पेपर जाता ही नहीं जो लीक नहीं होता हो हरियाणा में हरियाणा सरकार का।
हम्म।
खैर अ, एक तो ये हो गया रिफॉर्म और कोई अ, ऐसा बड़ा चेंज?
हाँ, जो प्राइमरी स्कूल में दो बड़े मिशन चले और उसमें जो ऑफिसर थे बहुत काबिल ऑफिसर है विजय किरण आनंद, जो कुंभ मेला के प्रभारी थे, उनको उनको एजुकेशन का डायरेक्टर बना गया।
अच्छा।
उसमें है एक है आ, कायाकल्प, मिशन कायाकल्प और मिशन प्रेरणा। मिशन कायाकल्प में 21 पैरामीटर बनाए गए और हर स्कूल में मेक श्योर करा गया कि पहले सात पैरामीटर जिसमें टॉयलेट, बिजली, पानी, बाउंड्री वॉल ये हो, और उसके बाद पूरे 22 पैरामीटर वो सब में हो, साढ़े डेढ़ लाख स्कूलों में हो।
हम्म।
दिल्ली में देखो कुछ भी काम करना आसान है, 2000 स्कूल, Uttar Pradesh में डेढ़ लाख स्कूल है, तो सब में वो वो काम करना, वो मेक श्योर करा गया कि एक बेसिक स्तर का स्कूल सारा हो जाए। फिर दूसरा आया गया कि लर्निंग, मिनिमम लर्निंग हो रही है क्या, सबको एक प्रेरणा सूची दी गई, एक प्रेरणा तालिका दी गई कि इतना मिनिमम लर्निंग लेवल मैथ्स में होना ही चाहिए। अगर वो सेकंड का बच्चा है तो उसको चार ऑपरेशन आने चाहिए, अगर वो थर्ड का बच्चा है चार ऑपरेशन कॉम्प्लेक्सिटी के साथ आने चाहिए, अगर वो फोर्थ का बच्चा है तो क्या लर्निंग लेवल होगा, हिंदी में उसे कितना आना चाहिए, शब्द पढ़ना आना चाहिए, मात्रा आना चाहिए, वाक्य लगाना चाहिए, एग्जैक्टली बिल्कुल कैलकुलेट करके आपको एक टेबल दे दी गई और उसको मेक श्योर करा गया, इंश्योर करा गया कि वो हो।
हम्म।
बड़ी बड़ी संस्थाएँ, विदेशों के लोग, हार्वर्ड के लोग, सबको लगाया गया कि टीचिंग में टीचिंग टीचर ट्रेनिंग कैसी करिए आप। तो विजय किरण ने अच्छा काम करा, अब तो वो गोरखपुर के डीएम है कुछ समय से, तो प्राइमरी एजुकेशन में भी सुंदर काम हुआ।
हम्म। लर्निंग आउटकम्स पे काफ़ी
learning outcomes पे। और देखिए लर्निंग आउटकम, क्योंकि मैं खुद एजुकेशन policy में काफ़ी समय काम किया, learning outcome is almost music to ear of educationist, क्योंकि लर्निंग आउटकम की कोई बात ही नहीं करता।
हम्म।
आदमी कहता है मैं बिल्डिंग अच्छी बना दूंगा, मैं अच्छा ये बना दूंगा। देखिए वो एक बेसिक इनपुट है, केवल बिल्डिंग अच्छी आप कितनी भी अच्छी बना दीजिए, जब तक टीचिंग लर्निंग स्मार्ट नहीं हो रही, जब तक आप लर्निंग आउटकम पर बात नहीं कर रहे हैं, तब तक आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं वहाँ पर ना, बाकी सब कुछ फैंसी कितना भी कर दीजिए।
हम्म। कुछ बदलाव आया है जैसे मैं मतलब एक लर्निंग आउटकम्स के फ्रंट पे और एक इंफ्रास्ट्रक्चर क्या सब जगह मतलब मिनिमम जो क्राइटेरिया था वो मीट हो गया है?
जी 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 हाँ, उसका एक नीति आयोग पिछले पाँच साल से, साढ़े पाँच साल से एक इंडेक्स निकालता है, उसको कहते हैं, मैं शायद N P E national performance evaluation नाम शायद मैं त्रुटि थोड़ी कर रहा हूँ, देख लेंगे। उसमें Uttar Pradesh 2017 में जब सरकार आई तब रेड जोन में था, सी ग्रेड में था, फिर दो साल बाद वो बी में आया, फिर वो एम्बर जोन में आया और वो बिल्कुल ग्रीन जोन में आ चुका है। ए, जिसमें तीन तीन मापक होते हैं, एक होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, एक होता है लर्निंग, एक होता है प्रोसेसेस।
हम्म। हम्म।
प्रोसेसेस क्या है आपके? प्रोसेस मतलब टीचर रिक्रूटमेंट का प्रोसेस, टीचर ट्रांसफर का प्रोसेस, बच्चों के उसका प्रोसेस, तीनों में इंप्रूवमेंट आया है।
हम्म।
और अपना स्कोर अब कहाँ हम बिल्कुल रेड जोन में थे, अब हम ग्रीन जोन में आ गए और ए ए ग्रेड में आ गए, ए ग्रेड के स्टेट में आ गए जो हम सी ग्रेड में हुआ करते थे पहले। तो वो आंकड़ों में भी रिफ्लेक्ट हुआ है तीनों चीज़।
हम्म।
तो शिक्षा में बड़ा काम हुआ है। मेरा एक चैप्टर पूरा डेडिकेटेड है उसको।
आ, एक इसमें एक बहुत बड़ा जो कारण था जो यूपी की बैकवर्डनेस का, वो ये था कि स्टेट कैपेसिटी बहुत कम है ना।
हम्म।
स्टेट कैपेसिटी अब एक तो ये होता है कि आप किस तरीके से डायनामिक तरीके से उसको एडमिनिस्टर करते हो।
जी जी
एक ये होता है कि आपके पास कैपेसिटी नहीं है, उसको एडमिनिस्टर क्या करोगे।
जी।
जैसे आपने बताया पुलिस में लोग नहीं थे,
लोग ही नहीं थे, आधी आधे वो भी, मतलब तीन लाख की भर्ती में डेढ़ लाख लोग की भर्ती,
वही एजुकेशन में टीचर्स नहीं है, तो इस तरीके से।
टीचरों की डेढ़ लाख भर्ती हुई है करीब, टीचरों की डेढ़ लाख।
हाँ, तो मैं ये भर्ती के ऊपर पूछना चाहता हूँ कि कितनी भर्तियाँ हो चुकी हैं, कितनी भर्तियाँ अभी प्रोसेस में हैं, क्योंकि जब इतने लाख लोग अगर जाएंगे जिनको नौकरी मिली है, एक परमानेंट ही नौकरी हो जाती है, वो बहुत बड़ी बात है।
जी जी जी, बहुत बड़ी बात
यूपी, बिहार, हरियाणा, अपने नॉर्थ इंडिया में तो बहुत लोग गवर्नमेंट जॉब का बहुत क्रेज़ है, वो उसी से आपकी शादी भी होती है, उसी से सब कुछ, बिल्कुल।
गवर्नमेंट जॉब का अभी भी एक अभी भी एक बहुत बड़ा क्रेज़ है। हाँ, बहुत सारा समाज में आपका स्तर बनता है उससे। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
तो और उससे मतलब अगर आपको मिली है एक अच्छे तरीके से, तो गांव में भी मैसेज जाता है कि पढ़ना शुरू करो, लोगों को ईमानदारी से नौकरी मिल रही है।
हाँ, मिलेगी, मिल सकती है। जी।
तो इसका कितना बड़ा फैक्टर आप ग्राउंड पे भी जाते हैं?
ये ये देखिए, हाँ, साढ़े चार लाख नौकरियां हैं जिसमें डेढ़ लाख जो सबसे दो बड़ी भर्तियाँ, साढ़े चार लाख, डेढ़ लाख पुलिस और डेढ़ लाख टीचर और बाकी और इसके ऊपर से दो लाख नौकरियां करीब और हैं, तो साढ़े छः लाख नंबर जाता है, जो हम जिसे कहते हैं हिंदी में शब्द है एडहॉक, मतलब जो उस पर होती है, जैसे हमारे जो जो गार्ड होते हैं, आ, आ, जो जो हमारे गार्ड होते हैं, जो हमारे सफाई कर्मी होते हैं, जो एक तरह से ठेके पे होती हैं, इस तरह से जो कॉन्ट्रैक्ट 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 पे जो होती हैं, तो वो करीब ढाई लाख नौकरियां बनी हैं और बहुत पारदर्शी तरह से।
अच्छा। कमिश्नर रेट जो क्या बोलते हैं उसको, हाँ ठीक है, हाँ कॉन्ट्रैक्ट। हम्म हम्म हम्म
वो Uttar Pradesh में कोर्ट में केस जाना बड़ी आम बात थी, आ, अब कोई भी कोर्ट में केस नहीं जाता है। देखिए, जब नौकरियां होती हैं तो जिसकी नहीं लगी तो वो कुछ ना कुछ विवाद लेके आता है, तो कुछ विवाद टीचरों की नौकरी में चल रहा है, लेकिन उसका भी कोई कोर्ट में ऐसा नहीं है, कोई भर्ती रोकी नहीं गई है, सारे लोग फील्ड में कमीशन है। ये तो एक बात है नौकरियों की।
हम्म
अब नौकरी की बात आई तो नौकरी में एक छोटी सी बात और बता दूँ मैं, छोटी नहीं बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब इतना सारा इन्वेस्टमेंट आया Uttar Pradesh में तो उससे बहुत सारी नौकरियों का सृजन भी हुआ।
हम्म
और एक और जो बहुत अच्छी स्कीम है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी अडॉप्ट कर ली, उसका नाम है O D O P, one district one product. हर डिस्ट्रिक्ट में प्रोडक्ट आइडेंटिफाई किया गया जो वहाँ के पहले से सूचक था, जैसे अलीगढ़ के ताले, फिरोजाबाद की चूड़ियाँ, बनारस की साड़ियाँ, भदोही के कालीन, कहीं पे लकड़ियाँ काम, कहीं पे काले चावल, ऐसे उसको आइडेंटिफाई करा गया और उसको फिर सुदृढ़ करा गया। एक तरह से उसके लिए बाज़ार बनाया गया, उसको ट्रेनिंग दी गई, उनको एग्जीबिशन में दिल्ली विदेश जाने के पैसे दिए गए, उनको अपना काम बड़े करने के लिए लोन दिए गए। इसने करीब 10-15 लाख नौकरी का सृजन किया है और बिजनेस को बड़ा किया और जो इन्वेस्टमेंट आया है उससे अलग अलग सी आई आई अलग अलग एजेंसी ने कराया, कम से कम डेढ़ करोड़ जॉब अतिरिक्त पैदा हुए हैं इस पाँच साल में, जो प्राइवेट में हुए हैं।
हम्म।
लोग कई बार उस, उसको इस चार लाख से कंफ्यूज कर लेते हैं, अरे चार लाख की तो नौकरियाँ लगी है ना, ये चार लाख की तो सरकारी में बहुत बड़ा नंबर है। और ये आंकड़ों में भी दिखता है। सी एम आई जो जो अनएम्प्लॉयमेंट और एम्प्लॉयमेंट पर डेटा देता है, उसका बिल्कुल साफ आंकड़ा है कि सत्रह में जब सरकार आई तो सत्रह पॉइंट पाँच अनएम्प्लॉयमेंट परसेंटेज था और 2021 के मध्य में वो 4.1 रह चुका था, जबकि इसके बीच में डेढ़ डेढ़ साल का कोरोना भी रहा।
हम्म।
तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट ड्रास्टिकली कम हो गया Uttar Pradesh में।
तो ये जब ऐसी नौकरियाँ मिलती हैं ना, जैसे मैं बता रहा था गाँव में मिलती हैं, तो एक तो आप कह सकते हो कि एक सिंपल तरीके से चार साढ़े चार लाख परिवारों का वोट आपको मिलेगा, एक तो वोट की दृष्टि से सोचे तो।
जी जी, अगर आप उसे वोट की दृष्टि से सोचें, हाँ, हम्म,
आ, लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा ये भी है कि जब एक आपको ये पता है कि मेहनत से मिल सकता है तो आप भागना दौड़ना बंद कर देते हैं, किसी नेता के चमचागिरी बंद कर देते हैं और फिर मेहनत करने लगते हैं और एक उससे एक पढ़ाई का पढ़ाई का एक माहौल बनता है।
मिल सकता है। हम्म, हम्म, एक हाँ, एक सोसाइटल एक सोसाइटल चेंज आता है, एक माहौल बनता है। और गांव में जैसे मान लिया एक गांव से एक आदमी निकला और देखते थे तो सामान्य सा व्यक्ति है, ऐसा नहीं था इसकी कोई अप्रोच है, अगर ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ।
हम्म।
क्योंकि गांव में बहुत बार मैं जब जाता था पहले, मैं UNICEF में था उस समय, मायावती जी और अखिलेश की सरकार थी तब मैं था, तो कई बार मैं लड़कों को बोलता था कि पढ़ाई करोगे तो पढ़ के क्या क्या लेंगे, उसने भी पढ़ा उसने भी पढ़ा, क्या कर लिया, तो मैं ही पढ़ूँ, उससे अच्छा तो कुछ मैं खेती कर लूँ, यही कर लूँ, मजदूरी कर लूँ, पैसे तो कमाऊंगा।
ये क्या कर लिया।
वो बीएससी करके वही कर रहा है, मैं मैं फालतू में क्यों समय और पैसा बर्बाद करूँ।
हम्म।
तो जब वो अपने गाँव से रोल मॉडल देखेगा, अपने ब्लॉक से रोल मॉडल देखेगा, अपने जिले से रोल मॉडल देखेगा, अपने खास समाज से रोल मॉडल देखेगा, उसे लगता है नौकरियाँ किन्हीं की लगती हैं, हम लोग नहीं है वो, किसी की तो लगती है नौकरी।
हम्म।
पेपर में पर्चा आता है, हम फॉर्म भरते हैं, नौकरी तो हमारी आज तक। अब उन्हें दिखता है कि हाँ लग सकती है, गांव के चार लोगों की लगी है, वो भी सामान्य परिवारों से थे, पढ़ते बहुत थे, बस तैयारी करते थे, आ, उनकी लगी है। तो आपने बिल्कुल ठीक कहा, एक कल्चर चेंज हो जाता है।
सामाजिक बदलाव भी है।
हाँ, तो और ये बड़े बदलाव होते हैं, इसे हम तरह से एक एक लीडरशिप कल्चर बदल जाता है, सोचने का कल्चर बदल जाता है।
हम्म। जो कल्चर बदल जाता है ना पूरे स्टेट का, पॉलिटिकल कल्चर नहीं, मतलब एकदम ग्राउंड लेवल पे।
बिल्कुल बिल्कुल। और यही इस तरह का कल्चर अगर 10-20 साल रह जाए तो वो स्टेट का कल्चर बन जाता है।
हम्म। आपने इन्वेस्टर्स की बात की, अ, उनके लिए सबसे बड़ा ये था कि यूपी में लाइट ही नहीं आती थी, थी नहीं।
मैं लाइट पे आता हूँ, बड़ा चैप्टर है मेरा पूरा उसी पे।
हाँ, तो मतलब वहाँ पे मेरे को भी ये 2017 और 2019 में ये सबसे बड़ा अ, देखने को मिला कि सब लोग बोल रहे थे 24 घंटे, मैं कहा यार 24 घंटे हरियाणा में नहीं आती, तुम्हारे कैसे आ रही है?
जी मैं बताता हूँ उसमें उसमें हाँ हाँ, उसके लिए अगर आपको वो वीडियो याद हो, जैसे ही सरकार बनी तो हमारे ऊर्जा मंत्री का क्या नाम है, शर्मा जी का, श्रीकांत शर्मा।
तो इतना बड़ा बदलाव दो साल में कैसे? श्रीकांत शर्मा।
तो श्रीकांत शर्मा बड़े कद के नेता थे, उनको बनाया गया।
हम्म।
मतलब आपको आपसे पता लग जाता है आप किसको बना रहे हो ना, कि उसका स्तर है, वो राष्ट्रीय प्रवक्ता रहे हैं भाजपा के, उनको बनाया गया।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
आपके मथुरा वृंदावन से आते हैं। और उस समय पीयूष गोयल जी सेंटर में पावर मिनिस्टर थे, अगर आपको याद हो, जब सत्रह में सरकार बनी थी। एक मीटिंग हुई और उस समय स्वतंत्र देव सिंह जी के पास एमओएस का ऊर्जा का चार्ज भी था स्टेट, वो मतलब वो प्रदेश अध्यक्ष नहीं थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक मीटिंग है जहाँ पे पीयूष गोयल जी बैठे हैं, श्रीकांत शर्मा बैठे हैं, स्वतंत्र देव बैठे हैं और बिजली के अधिकारी बैठे हैं सारे।
बैठे हैं वो वायरल हुआ था काफी।
और वो वायरल हुआ था कि अगर मैं बता रहा हूँ बिजली की चोरी करनी है तो ये विभाग छोड़ दो।
हम्म।
पीयूष गोयल जी कई बार इतने आक्रामक रवैये के लिए नहीं जाने जाते हैं, है ना, बिल्कुल उंगली उठा के हिंदी में बोल रहे हैं, वो वीडियो वायरल हुआ था, अब लोगों को लगा नहीं होगा।
हाँ हाँ हाँ।
फिर पीयूष गोयल जी ने बहुत स्मार्ट चीज़ करी। अखिलेश क्या कहते थे, मुझे बिजली नहीं मिल रही, मैं तो खरीदना चाहता हूँ, मुझे बिजली नहीं मिल रही। उन्होंने क्या करा, एक पूरा, एक पूरी ऐप बना के, पूरी वेबसाइट बना के बता दिया कि कहाँ से बिजली खरीद सकते हैं और कौन किसको बिजली खरीदनी है, आप अपना रिक्वेस्ट करो, बिजली आपको मिल जाएगी। तो अखिलेश का ये झूठ था कि मुझे बिजली नहीं मिल रही, इसको एक्सपोज कर दिया कि आप बिजली खरीद नहीं रहे हैं, बिजली अवेलेबल की प्रॉब्लम नहीं है, किस स्टेट के पास बिजली है, किस पावर, किस पावर स्टेशन के पास कितनी बिजली है, मतलब नेशनल एक्सचेंजेस में एंगेज करना बहुत आसान बना दिया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं कि आपको पता करना है, आपको बिल्कुल पता है कि कहाँ पे बिजली अवेलेबल है, कितनी यूनिट बिजली अवेलेबल है, कितने दिन के बाद अवेलेबल हो सकती है, तो वो ईजी कर दिया। 2017 में आते ही Yogi Adityanath को पता था कि अगर प्रॉस्पेरिटी लानी है तो बिजली तो देनी पड़ेगी, बिजली के बिना इंडस्ट्री नहीं आने वाली, वो जन, जनरेटर सेट पे इंडस्ट्री नहीं चल सकती, बहुत बड़ी जनरेटर सेट पे।
हम्म।
और उन्होंने टारगेट दिया कि मैं जिला मुख्यालयों पे, बड़े टाउन पे 24 घंटे, तहसीलों में 22 से 23 घंटे और गाँव में 18 घंटे। अब ये बहुत बड़ी सोच में बदलाव था, जहाँ बिजली 8 9 10 घंटे आती थी मात्र, वहाँ पे वो भी गड़बड़ आती थी, बत्ती कम हो जाती थी, तीन फेज की लाइट नहीं आती थी, वो वहाँ पे 18-20 घंटे बिजली मिलना, मतलब अलग अलग धंधे बन गए थे।
वो भी बीच बीच में गड़बड़ हो जाती। हम्म। हम्म।
मोबाइल चार्जिंग स्टेशन एक धंधा था, आपको पता है यूपी में, कि आप 10 मिनट अपना मोबाइल चार्ज करके ले आओ, वहाँ पे उसके दस रुपये लगते थे आप, हाँ?
हम्म। हम्म।
मतलब वो तो देखिए आदमी कुछ तो क्रिएट कर ही ले, कुछ तो कर ही, देखो अब वो मोबाइल उसका बंद है तो कुछ तो करेगा ना, बस दस रुपये करके, तो इस तरह की चीज़ें जहाँ चल गई थी।
कमाने के लिए। हाँ। हम्म।
तो अब मैं, मेरे एक मित्र हैं जो जेनसेट में काम करते हैं, तो जेनसेट का धंधा खत्म हो गया है, मतलब खत्म नहीं हो गया, बहुत मिनिमल हो गया।
हम्म। ये डीजल वाले जो हैं।
डीजल वाले भी और छोटे वाले भी, घर वाले भी और जो बड़े डीजल वाले भी, बंद नहीं हुआ उसका।
हम्म।
देखो बिजली तो अब बल्कि एवरेज डेटा आया है कि शहरों में चौबीस घंटे जो प्रॉमिस किया गया था वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, मैंने डेटा एग्जैक्ट कोट करा है, उतनी बिजली मिली है, तेईस पॉइंट पाँच घंटे सारे कट को एवरेज मिला के।
हम्म।
तहसीलों में इक्कीस पॉइंट दो घंटे मिली है जहाँ बाईस का प्रॉमिस था, और गाँव में सत्रह पॉइंट आठ घंटे एवरेज बिजली मिली है पिछले पाँच साल।
हम्म। और ये मतलब सिर्फ वहाँ ऊपर बैठे अधिकारियों का डेटा नहीं है, मतलब ये नीचे गए हैं आप वहाँ पे बात की।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल ग्राउंड का डेटा, इस इस डेटा को आप आप मतलब ना आप ये झूठा डेटा क्रिएट करना मुश्किल है, सब इलेक्ट्रॉनिकली दर्ज हो जाता है बिजली ना।
और आजकल तो आप बताएँगे तो सौ यूट्यूब कमेंट आएँगे कि भाई मैं इस गाँव का हूँ, मेरे घर तो आती है अठारह घंटे या पंद्रह घंटे, तो वो बत...
हाँ जी। जी जी जी। बिजली तो आपने देखा होगा, आप भी फ़ील्ड में गए होंगे तो बिजली हाँ ये बिल्कुल हाँ अब इसका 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 एक हाइंडसाइट क्या आने लगा, अब लोग कह रहे हैं हमारा बिजली का बिल बड़ा आता है।
नहीं बिल्कुल, मैंने ये बताया ना मैं कि ये बहुत बड़ा बदलाव लोगों ने बताया 2019 में।
देखिए अब आठ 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 घंटे की बिजली का आठ घंटे का बिल होगा, बीस घंटे की बिजली का बीस घंटे का बिल होगा।
अब आएगा ही। ओके।
लेकिन देखिए देखिए जब नई प्रणाली आती है तो थोड़ा सोसाइटी में चेंज आता है ना।
हम्म हम्म।
अखिलेश के टाइम में जो मैक्सिमम बिजली ट्रांसमिट हुई पूरे प्रदेश में वो थी सोलह हज़ार मेगावाट। आज सोलह हज़ार पूरे प्रदेश में जो ट्रांसमिट हुई, Yogi Adityanath के काल में जो मैक्सिमम बिजली ट्रांसमिट हुई वो हुई पच्चीस हज़ार, छब्बीस हज़ार मेगावाट। आप समझ रहे हैं एक प्रदेश अगर आठ से नौ हज़ार मेगावाट ज़्यादा बिजली ले रहा है तो उसका तो जीडीपी ऐसे ही बढ़ जाएगा। जब आप
तो ये आया एडिशन जो हुआ पाँच छः आठ आठ सात आठ हजार मेगावाट का, ये कहाँ से हुआ?
हाँ आठ हज़ार का हाँ हाँ कुछ बिजली खरीदी गई, कुछ बिजली बनाई गई। एनटीपीसी के दो प्लांट बन रहे थे मेजा में, टांडा में, छः सौ छः सौ मेगावाट के, उनको कंप्लीट कराया गया। सौर ऊर्जा बहुत सारा जो मोदी जी का मिशन है सौर ऊर्जा का, उनको कॉप समिट में यूके के प्रेसिडेंट ने सोलर मैन बोल के संबोधित करा, तो सौर ऊर्जा के जो Bundelkhand में प्लांट थे उनको एक्टिवेट करा गया और जहाँ पे ज़रूरत थी बिजली खरीदी गई, बिजली खरीदी गई जितनी ज़रूरत थी।
हम्म।
देखिए बिजली पहले भी नहीं थी, बिजली जब सत्रह में आई थी नहीं थी। पहले क्या होता था, बिजली सोलह हज़ार है, चाहिए चौबीस हज़ार, क्या करो यहाँ पे काट दो, वहाँ पे काट दो, वहाँ काट दो। जो हमारे जिले मायावती आती थी तो खास, कुछ खास जिलों में बिजली आती थी, जब अखिलेश की सरकार आती तो खास जिलों में सरकार आती थी।
ये तो सब जगह।
अब ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म।
अब गोरखपुर और बनारस में भी उतनी बिजली आती है जितनी इटावा में बिजली आती है। ऐसा नहीं कि इटावा मुलायम सिंह का एरिया तो उसमें बिजली नहीं आएगी और गोरखपुर Yogi Adityanath का एरिया उसमें बिजली आएगी। जितनी गोरखपुर में बिजली आती है उतनी बनारस में बिजली आती है, उतनी इटावा में बिजली आती है। बस वो मार्केशन है तहसील, गांव और शहर, ये डिमार्केशन बस।
एक एक और कल, कल्चर है ये, आपने कहा ना बिजली देने वाला कि अपने अपने गढ़ में, अपने गढ़ वाले क्षेत्र में दे देते थे कुछ खास दिन।
हाँ जी। हम्म। कुछ खास दिनों में दे दो, कुछ खास दिनों, जो मोदी जी ने कहा भी, और वो सच में होता था कि रमज़ान में बिजली आती है, दिवाली में बिजली नहीं आती, वो खास होता था वो।
हाँ, होता होगा। हाँ।
ऐसा नहीं उन्होंने वो डेटा, उसका डेटा बैक मैंने लिखा भी है, आ, उसका उसका डेटा।
हम्म। अखिलेश जी बोलेंगे अरे दिवाली पे क्यों बिजली चाहिए, वैसे भी तो जगमग है ही।
जगमगा उनके पास तो हर, उनके पास तो वैक्सीन बीजेपी की है, वो तो कुछ भी कारण बता सकते हैं ना।
हाँ, उनको को, कोविड भी हो गया है अभी।
उनको कोविड भी हो गया है, उन्होंने टीका नहीं लगाया तो होगा ना भैया।
आ,
अब वो बिल्कुल प्राइम एग्जाम्पल है, लेकिन वो तो प्राइम है ना बिल्कुल, उन्होंने तो टीका नहीं लगाया है ना।
हाँ, टीका, खैर टीका लगाने वालों को भी हो जा रहा है, लेकिन हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
आ, तो ये मैं कह रहा था कि बिजली का एक और जो हमने हरियाणा में देखा, आ, क्या हुआ कि बिजली ज़्यादा आने लगी और जो लॉस था बिजली विभाग का वो कम हो गया और वो पहली बार प्रॉफिट में चली गई।
हम्म। हम्म। इसका मैं फ़ायदा भी बताता हूँ आपको होता क्या है।
तो ये ऐसा यूपी में भी हुआ क्या?
हाँ देखिए, अब जब बिजली आने लगी तो बिजली के बिल कलेक्ट करना, सालों से कोई भी अच्छी बुरी आदत लग जाए तो वो आदत बन जाती है।
हम्म।
बिजली का बिल ना देने की आदत पड़ जाए आपको, क्योंकि कभी सरकार माफ़ कर देती है, तो लंबे समय तक आदत पड़ जाती है।
हम्म।
जब बिजली कंपनियाँ लॉस में होती है तो नुकसान क्या होता है? वो अपना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड नहीं करती है अपने ट्रांसफार्मर नहीं अपग्रेड करती अपने सबस्टेशन नहीं अपग्रेड करती तो क्या होता है?
हम्म।
बिजली कटती बहुत है फिर।
टीएनसी लॉसेस होते हैं बहुत।
टीएनसी लॉसेस तो होते ही हैं, लेकिन कटती बहुत है क्योंकि फॉल्ट बहुत जल्दी होते हैं। अगर आपका आपका, आपकी बिजली ज़्यादा आने लगी, आपका ट्रांसफार्मर पुरानी कैपेसिटी का तो, तो फूक जाएगा, आपका सबस्टेशन पुरानी कैपेसिटी का है, आपने बिजली ज़्यादा करने लगी तो वो फूक जाएगा।
हम्म। हो गया।
ट्रांसमिशन लॉसेस तो अलग बात है। तो बिजली के बिल कलेक्ट करने की भी आ, कोशिश करी गई कि कैसे बिजली के बिल ज़्यादा कलेक्ट कर जाए, कैसे ऑनलाइन करा जाए, कैसे बिजली के जो पुराने बिल हैं वो सेटल करे जाएँ, पुराने पुराने बिल सेटल करे, जो बड़े बड़े एक एक लाख दो दो लाख के उनके ट्रिब्यूनल बैठे, उनको सेट हुए, पुराने सारे बिल क्लियर करे गए, जिससे सारे ये जितने भी यूपीसीएल और अलग अलग डिस्कॉम्स हैं वो वेल फेड हों।
हम्म।
अभी अभी और बहुत सारा काम होना है। देखिए ये ना कल्चर है, जब दस बीस साल से कल्चर बन गया था बिजली का बिल, बिजली नहीं आएगी तो नहीं आएगी, सबने मतलब मैं क्योंकि मुरादाबाद रामपुर में पला बड़ा हूँ, वहाँ से मेरे माताजी पिताजी आते हैं। हमारे घरों में जब हम स्कूल की छुट्टियों में जाते थे तो हर व्यक्ति के लिए हाथ झलने का पंखा एक ग्रोसरी आइटम की तरह था, सबका अपना अपना, क्योंकि लाइट जाएगी तो सब अपना, यार मेरे हवा कर देना, मेरे हवा कर देना, ये काम था।
हाँ हाँ वो तो था ही। बिल्कुल। हाँ। <laughs>
घर में कोई बूढ़ा है तो आपको उसको हवा करनी पड़ती थी।
अरे हाँ बिल्कुल।
हाँ, तो वो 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 टाट वाले पंखे होते थे, घुमाने वाले पंखे होते थे, जापानी वाले पंखे होते थे, घर का फीचर था। अब आप पंखे नहीं मिलेंगे आपको घरों में, ये फीचर था।
हम्म।
और वो वो क्या, वो जो बैटरी वाली लाइटें, इन्वर्टर आ रहे थे, वो वो आते थे, फिर वो खींचने वाले, वो रस्सी खींचने वाले, सब इस्तेमाल करें हम लोगों ने Uttar Pradesh में।
इन्वर्टर भी आ गए थे फिर उसके बाद जिनके पास पैसा था वो इन्वर्टर। हाँ सब।
वो आपको बहुत कम देखने शुरू हो जाएंगे, बहुत कम। तो एक जनरेशनल चेंज हो गया, ऐसे कहते हैं जनरेशनल चेंज।
एक बहुत एक ये भी आ, आपके भी उधर होता था क्या वो तार तार लगाने वाला सिस्टम?
हाँ, खंटी बोलते हैं उसको, खंटी या उसका एक और नाम होता है, एक और नहीं, एक और कहते हैं उसको, पश्चिम में कुछ और नाम भी है उसका, मैं भूल रहा हूँ।
कंटी है। वो वहां पे तार लगा के रोड लगा देते वहां से भैंसे नहला रहे हैं <laughs> पूरा एसी चल रहा है।
हाँ हाँ, तो जो कई बार देखिए कई लाइनें चलती है ना, एग्रीकल्चर की लाइन चलती है, इंडस्ट्री लाइन चलती है, घरों के कनेक्शन की, तो उनको चल बहुत डेंजरस होता था वो, बहुत डेंजरस, उसमें आपको बहुत बहुत लोग लगाते थे, बहुत लोग लगाते थे, बहुत बहुत अब उसका स्ट्रांग हो गया है।
हाँ हाँ। बहुत बहुत। लेकिन बहुत लोग लगाते थे। तो वो F I R F I R वगैरह करवाई गए?
उसमें कैसे पुल, जहाँ बिजली की चोरी हो रही है उसमें इक्विपमेंट भी बड़े, उसमें बड़े इक्विपमेंट्स भी लग गए हैं, जिससे आप ट्रेस कर सकते हैं किस घरों में बिजली चोरी हो रही है, कहाँ पे, कहाँ पे बिजली के ट्रांसमिशन लॉस हो रहे हैं, कहाँ पे चोरी के लॉस हो रहे हैं।
अच्छा।
तो मतलब जो पुराने डिस्कॉम्स थे वो बड़े अलग स्तर के पहुँच गए Uttar Pradesh में।
और मीटरों में वो लगा देते थे चुंबक।
जी जी हाँ, मीटरों की बात है, नहीं मीटरों पे पता।
हाँ। हाँ।
अब पूरी नई प्रणाली है, कैसे स्मार्ट मीटर जो प्रीपेड मीटर्स होंगे वो वो इंस्टॉल किए गए।
हाँ वो अभी हरियाणा में भी सुन रहे हैं।
हाँ नहीं, यहाँ पे इंस्टॉल कर कम बिल्कुल बिल्कुल वैसे करीब इकतीस लाख चालीस लाख लगने थे, इसमें बीस लाख लग चुके हैं।
जैसे रिचार्ज करते हैं हम फोन को वैसे ही।
और श्रीकांत शर्मा ने बड़ी चीज़ करी, सबसे पहले अपने घर पे लगवाया, जो उनका निवास है, जो उनका मंत्री निवास है लखनऊ में, ये दिखाने के लिए कि भाई मंत्री भी बिजली का बिल पे करेगा।
हाँ।
तो बिजली में बहुत अच्छा काम हुआ है और वो दिखता है, दिखता है बिल्कुल।
हम्म।
मतलब आप गांव में जाएंगे, कोई ऐसे झूठ बोल दे तो अलग बात है, उसको कुछ और बैर हो सरकार से, लेकिन परसेप्टेबल चेंज है।
वैसे जैसे हरियाणा में एक बहुत बड़ा चेंज ये था कि बाहर मीटर लगाए थे घरों से अ, निकाल के खंबे पे लगा दिए हैं।
हम्म अच्छा।
तो स्टेप वाइज हुआ लेकिन पहले क्या होता था कोई भी अ, जाता था अधिकारी तो उनको पीट वीट देते थे तो वो तो यूपी में भी होता ही होगा।
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ, यूपी में होता होता पहले।
लेकिन अब थोड़ा क्योंकि वही ना
तो बड़ा बदलाव आया, बड़ा।
जब कानून का लॉ एंड ऑर्डर ठीक होता है तो फिर लोग ऐसे नहीं कर पाते हैं।
बदलाव आया। आज आसानी से नहीं करते हैं
अ, एक और बड़ा बदलाव एक्सप्रेसवे मोदी जी ने बोला भी था कि एक्सप्रेसवे प्रदेश अब तो बिल- सब लोग बोले।
हाँ मैंने बल्कि किताब के पीछे अगर आप पहला मेरी किताब पलटिए जो पहला है आज Uttar Pradesh एक्सप्रेस प्रदेश के रूप में जाना जाता है नरेंद्र मोदी का सेंटेंस था ये।
हाँ। एक्सप्रेस और मोदी को अ, योगी को भी अब एक्सप्रेसवे मैन और वो सब
हाँ एक्सप्रेस मैन मैंने ही बल्कि पहली बार अपने एक आर्टिकल में ये संज्ञा दी थी he should be called मैंने न्यूज़ एटीन में शायद वो आर्टिकल लिखा।
अच्छा। हाँ तो
और फिर जब मैंने पंचजन में लेख लिखा तो पंचजन में उसकी हेडिंग थी राजमार्गों के महाराज।
<laughs> ये अच्छा है ये अच्छा है।
तो हाँ राजमार्गों के महाराज।
हाँ।
और वो सच में मैं बताता हूँ देखिए जहाँ पे क्रेडिट है वहाँ देना चाहिए। ऐसा नहीं पिछली सरकारों में एक्सप्रेस वे नहीं बने।
हम्म एक नहीं एक मायावती ने यमुना एक्सप्रेसवे बनाया था उसके बाद अखिलेश लखनऊ तक ले गए उसको।
मैं मैं बताता हूँ हाँ मैं हाँ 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 तो हाँ तो एक एक्सप्रेस वे बना नोएडा से आगरा तक जिसका नाम है आगरा नोएडा लखनऊ हाँ यमुना एक्सप्रेस वे बोलते हैं।
यमुना यमुना एक्सप्रेसवे हम्म।
वो है एक सौ बासठ किलोमीटर का और ये ग्रीन फ़ील्ड एक्सप्रेस वे था वो भी। ग्रीन फ़ील्ड मतलब जहाँ कुछ नहीं थी सड़क गाँव खरीदे गए ज़मीन पटाई गई उसमें फिर एक्सप्रेस वे बनाया गया ठीक है।
कुछ नहीं। हम्म।
उसके बाद अखिलेश ने वो पूरा नहीं हो पाया मायावती के समय अखिलेश ने इनॉग्रेशन करा उसका। आ, फिर अखिलेश आए अखिलेश ने आ, बनाया आगरा से आगे लखनऊ का। चुनाव के पहले जब वो अस्सी परसेंट ही कंप्लीट हुआ था उन्होंने उसको लॉन्च कर दिया। उसमें बाद में बड़े सारे एक्सीडेंट हुए उसमें मैंने किताब में लिखा है उसमें क्या क्या कंप्लीट नहीं था जो योगी सरकार में पूरा हुआ और उसका कंप्लीशन सर्टिफिकेट जो फाइनल वो योगी सरकार में ही मिल पाया क्योंकि वो जो इंडियन रोड कांग्रेस से मिलता है।
हम्म।
ठीक है लेकिन चलिए अस्सी परसेंट भी हुआ तो उन्होंने एक तरह से उनको दे दिया वो तीन सौ किलोमीटर का था।
बहुत अच्छा है हाँ। हम्म।
तो ये कितना हुआ दोनों मिला के करीब चार सौ साठ साढ़े चार सौ चार सौ साठ का हुआ।
साढ़े चार सौ हम्म। हम्म।
Yogi Adityanath ने पूर्वांचल एक्सप्रेस वे बनाया जो करीब नौ जिले को बनाता लखनऊ से गाजीपुर जो बहुत बड़ा डिस्टेंस है अब बिल्कुल आधा हो गया। गाजीपुर का जो जो खत्म होता है वो बिहार से मात्र सत्रह अठारह किलोमीटर तो एक तरह से आप बिहार को कनेक्ट कर दिया।
हम्म।
और फिर पुराने वाले एक्सप्रेस से अब आप एक तरह से बिहार से दिल्ली पहुँच सकते हैं दस घंटे में जो चकित करने वाला है।
हम्म। और उस उसको एक अ, वो भी जो बन बन रहा है अभी बना नहीं है गोरखपुर जाएगा जो।
आप बताता हूँ हाँ गोरखपुर लिंक एक्सप्रेस वे आप देखिए बड़े मज़े की बात है यहाँ पे आपने खास बात बताई।
हम्म।
जब ये आगरा से लखनऊ का एक्सप्रेस वे बना तो इटावा के आसपास ही पाँच छः इंटरचेंज दे दिए गए।
हम्म।
और एक एक इंटरचेंज सौ दो सौ करोड़ रुपए ऐड कर देता है अरिहंत क्योंकि हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी है।
हम्म।
यहाँ पे गोरखपुर जैसा जिला जो मुख्यमंत्री का जिला वो भी नहीं कनेक्ट करा गया। उसके लिए फिर अलग से लिंक एक्सप्रेस अलग से बना जब उसकी वो बाद में बनाया गया जब देखा गया जो सबसे जो कॉस्ट इफेक्टिव रूट अलाइनमेंट है वो क्या है। अब मैं ऐसे नहीं कि यहाँ घुमा के वहाँ घुमा के मैं सारे नेताओं के घरों से निकालूँगा एक्सप्रेस को ऐसा नहीं हुआ।
हम्म।
तो वो बना गोरखपुर लिंक एक्सप्रेस वे बन रहा है ये हो गया। वो 91 किलोमीटर का है। फिर Bundelkhand एक्सप्रेस वे जो ऑलमोस्ट 90 परसेंट कंप्लीट है पता नहीं चुनाव से पहले उसे कर पाएँगे नहीं उसका उसका मेन कैरेज भी शायद खुल जाएगा। वो एक और दो सौ नब्बे तीन सौ किलोमीटर का।
वो तो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है।
और उस एरिया में तो काम ही नहीं हुआ। Bundelkhand को सच में छोड़ दिया गया था 2017 पैकेज आते थे, पैकेज जाते थे, कुछ नहीं होता था।
कुछ भी नहीं है वहाँ पे। हम्म। हम्म।
Bundelkhand में तो चाहे वो नहर के काम हो, चाहे वो सिंचाई के काम हो, चाहे वो अनाज के काम हो, और ये जो एक्सप्रेस वे काम हो, वो उससे आप Bundelkhand से फिर आप उसे इटावा में कैच करेंगे पुराने वाले एक्सप्रेस वे से, और आप दिल्ली दिल्ली पहुँच जाएँगे। और जो अभी गंगा एक्सप्रेस वे का जो भूमि पूजन हुआ है, वो तो चकित करने वाली चीज़ है। जो वेस्ट और ईस्ट का एक गैप था, हम कहते थे अरे वेस्ट वाला आदमी जब हाई कोर्ट जाना होता था उसके लिए तीन दिन खराब हो जाते हैं, एक दिन वो जाएगा, एक दिन वो रहेगा, एक दिन वापस आएगा। अब वो जो गंगा एक्सप्रेस वो बारह जिलों से जाता है, वो छः सौ किलोमीटर का एक्सप्रेस वे होगा।
हम्म।
जब वो हो जाएगा तो उसका ढाई तीन साल में उसका भी टाइम है होने का पूरा। सारे ये टाइम एंड बाउंड मटेरियल हैं, आप टाइम से ही पूरा करना है, नहीं तो कॉन्ट्रैक्टर को फाइन होगा तो टाइम से ही पूरा करेगा। बहुत हाई क्वालिटी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं।
कब तक है इसका डेट?
मेरे ख्याल से साढ़े तीन ढाई साल इसकी अवधि है। देखिए हाँ हाँ मेरे ख्याल से चौबीस के अंत की तरफ को।
2024 25
लेकिन मज़े की बात क्या है, पहले अखिलेश क्या करते थे, प्रोजेक्ट डिक्लेयर कर देते थे और उसका भूमि पूजन कर देते थे। और जितने भी ईपीसी प्रोजेक्ट होते हैं अरिहंत, इनमें जब तक हम नब्बे परसेंट लैंड एक्वायर ना कर लो, मतलब ही नहीं है, क्योंकि वो किस पे बनाएगा, मेरे सिर पे बनाएगा क्या?
तब तक तो कोई मतलब ही नहीं है। हम्म। हम्म।
नहीं बना सकता। तो क्या करते थे, पंद्रह परसेंट बीस परसेंट लैंड एक्वायर करते थे और डिक्लेयर कर देते थे। और फिर वो जो कॉन्ट्रैक्टर क्या करेगा, वो तो कुछ कर ही नहीं पाएगा, वो कोई बीस परसेंट तो बना के छोड़ेगा नहीं।
हम्म। हम्म।
तो अब जितने भी प्रोजेक्ट डिक्लेयर हो रहे हैं, जिनका भूमि पूजन हो रहा है, वो हो रहा है जहाँ पे नब्बे से परसेंट से ज़्यादा लैंड एक्वायर करी जा चुकी है, जहाँ पे tender, pre bidding, tender, finally package अलग अलग पैकेज में मिलते हैं, एक को नहीं मिलता है कभी, क्योंकि अगर एक डिफॉल्ट कर गया तो उसको बड़ा काम दे दिया जाए।
एक को नहीं मिलता है हाँ। हम्म।
तीन चार पाँच पैकेजेस में बनाया जाता है लेंथ में, वो पैकेजेस अलॉट हो चुके हैं, तब नरेंद्र मोदी ने उसका भूमि भूमि पूजन करा।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि अखिलेश के दिमाग में आया तो भूमि पूजन हो गया, या योगी जी के दिमाग में आया तो भूमि पूजन हो गया।
हम्म।
जब उसका काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है, पहले आपको रूट अलाइनमेंट बताना पड़ता है। रूट अलाइनमेंट आप सारे अगर बारह जिलों से जा रहा है तो बारह जिलों के डीएम को बताएंगे कि मुझे ये ये गांव अधिकृत करने हैं, वो उन गाँवों की ज़मीन खरीदेंगे।
हम्म।
फिर डीएम उस उस लैंड को पहले डीएम एक्वायर करेगा, सरकार करेगी, सरकार उसको यूपीडा को ट्रांसफ़र करेगी, फिर यूपीडा उस पर फिर प्री बिडिंग करेगी, फिर टेंडर करेगी, तब टेंडर रिलेटेड होगा। ये सारा काम हो चुका है, तब गंगा एक्सप्रेस वे। अब कॉन्ट्रैक्टर आएगा। एक बार कॉन्ट्रैक्टर आ जाए तो वो काम आसान है, पता है, क्योंकि वो मश, वो तो उसका एसओपी है, ऐसे लैंड को पाटना है, ऐसे लगाना है, तीन लेयर चार लेयर प्रेसिंग, कैसे फिनिशिंग करनी है, कैसे गार्ड लगाना है, ज़मीन लेना, क्योंकि वहाँ ह्यूमन है, वहाँ पर मुझे आपसे ज़मीन खरीदनी है और आप अकेले नहीं है, बारह जिलों के गाँव, बारह जिलों की अलग अलग तहसील, अलग अलग एक तासीर है, हर हर ज़िले में अलग तरह का व्यक्ति है, किसी का भूमि से अपना लगाव है, कोई कोर्ट केस होगा नहीं हुआ, और बहुत स्मूथली ये काम हुआ है, इतने सारे एक्सप्रेस वे।
हम्म। मेन दिक्कत है जमीन की। हम्म। हम्म।
तो मायावती ने भी एक्सप्रेस वे बनाए, अखिलेश ने भी बनाए, लेकिन यहाँ पे हम स्केल ही अलग है, मतलब हम डेढ़ हज़ार किलोमीटर के एक्सप्रेस वे की बात कर रहे हैं।
स्केल ही अलग है।
जब ये हो जाएंगे डेढ़ दो ढाई साल में, Uttar Pradesh एक्सप्रेस वे में कहाँ पहुँच जाएगा? मतलब आप नोएडा से जो मीडिया कर्मी हैं उनको पूरा प्रदेश घूम के वो तीन चार दिन में वापस आ सकते हैं बड़ी रिपोर्टिंग कर।
हाँ, लेकिन वो रहेंगे नोएडा में ही, आप चिंता ना करिए।
हाँ, वो अलग बात है।
<laughs> वो इतना बदलाव आप उनके काम में नहीं आने वाला है।
लेकिन उनके लिए मतलब सुगम हो जाएगा बहुत जाना, अलग अलग जगह भी जाना।
सुगम है। लेकिन मेन तो ये है कि अ, उससे क्या होता है ना कि सिर्फ ये मीडिया की तो बात है, लेकिन जो असली अ, विकास जो है चाहे किसान है चाहे सबके लिए ही है मत, बिल्कुल
राइट जी। सबके लिए सबके लिए। जो पेरिशेबल आइटम बेचते हैं, जो फल फ्रूट बेचते हैं, जो दूध बेचते हैं, उनके लिए बहुत आसानी हो जाएगा।
बिजनेसेस के लिए है कितना हम्म।
बिजनेसेस के लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अमूलचूर परिवर्तन आता है देखिए। बल्कि मैं आपको एक एक, एक कोटेशन कोट करता हूँ। मैंने अपने में जॉन एफ़ कैनेडी की है नितिन गडकरी बहुत बार कोट करते हैं जो उन्होंने सड़कों का देश में काम किया है वो अलग है। हाँ इसमें एक चीज़ बताना भूल गया मैं। इसमें सरकार जो जो डबल इंजन की सरकार हम बार बार बोल जाता है सच में डबल इंजन तो एनएच से तो अखिलेश के अखिलेश के टाइम में क्या होता है एनएच से कॉन्फ्लिक्ट होते थे डीपीआर मतलब एनएच भी बना रहा है ये कहते नहीं हम यहाँ बनाएँगे हम वहाँ बनाएँगे।
उसमें तो बिल्कुल क्योंकि बिल्कुल एनएचएआई का हम्म हम्म हम्म
तो अब एनएच से कोई भी कॉन्फ्लिक्शन नहीं होता कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता।
हम्म
एनएच जहाँ बना रही है उसको स्टेट गवर्नमेंट छोड़ देती है या स्टेट गवर्नमेंट बना रही है एनएच छोड़ देता है।
हम्म।
तो एनएच के मैं गिनूँगा तो और बहुत कदम अब यहाँ से दिल्ली से मेरठ जाना एक बड़ा मतलब मक्खन हो गया है।
मैं अरे मैं उस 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 रोड पे गया मैं तो बोल रहा उसको नब्बे
मतलब अगर आप अगर आप सो जाएँ बीच में तो आपको लगेगा मैं मेरठ आ गया अरे ये कब आ गया मैं? क्योंकि आपको तो वो ढाई तीन चार घंटे वाला याद होगा।
देहरादून गया था तो मेरठ से होके तो मेरठ वाला तो इतना मतलब इससे बढ़िया रोड मैंने आ, मतलब देखा नहीं है सच में।
हाँ। हम्म।
और वहाँ पे नब्बे की लिमिट थी मैं कहा भाई नहीं नब्बे की लिमिट तो बनती नहीं है यहाँ पे एक सौ एक सौ बीस की कम से कम होनी चाहिए।
वो तो देखिए नितिन गड नितिन गडकरी जी ने बोला भी कि भाई कुछ कुछ कोर्ट के ऑर्डर्स हैं तो मैं उसको चेंज करना खुद चाहता हूँ तो करेंगे।
हाँ हाँ
देखिए जब आप प्रॉब्लम को हेड ऑन लेंगे तो सॉल्व भी होगी ना वो।
और ये जब सेंटर स्टेट का हम रिलेशन तो हम जैसे अभी अ, सीधा यहाँ तक बाग, बागपत से सीधा मुजफ्फरनगर और फिर अ, देहरादून तक भी बन रहा है अभी अप्रूव दो घंटे
जब कपलिंग होगी तो कोई हाँ। जी। देहरादून जाना। बन रहा है कह रहे दो घंटे में। नितिन गडकरी ने कहा कि मुझे दो साल में दीजिए मैं दो घंटे में आपको देहरादून पहुँचा दूँगा। तो बहुत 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 ही सुंदर काम हुआ है बहुत ही सुंदर।
और कोई सजेशन है एक्सप्रेसवे का या
मेरे ख्याल से बहुत बहुत सुंदर काम हो रहा है बहुत सुंदर काम काम हो रहा है।
एक नॉर्थ में थोड़ा कम लग रहा है ना?
नॉर्थ किस तरफ़ कह रहे हैं?
हाँ अपर जो नेपाल बॉर्डर और इस सबको कनेक्ट करने
देखिए ये जो ये जो ये जो सारा जो पूर्वांचल एक्सप्रेस बना पूर्वांचल की पूरी बेल्ट के कई ज़िले नेपाल की तरफ़ को है फिर उसमें गोरखपुर लिंक भी बन जाएगा।
हम्म।
तो मुझे लगता नहीं और फिर स्टेट हाईवेज तो है ही ना इनके कनेक्टेड स्टेट हाईवेज हैं।
और लखनऊ से शायद गोरखपुर का भी बने तो अयोध्या से
नहीं नहीं ये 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 देखिए ये तो ये तो चाह रहा है पूर्वांचल इसमें लिंक एक्सप्रेस पे गोरखपुर का बन जाएगा तो आपको बस इंटरचेंज मारना है इसमें। तो नहीं ये जाता है फैज़ाबाद से होता है मतलब जो पुराना फैज़ा नाम था अयोध्या से उसके डिटोर से जाता है आप उसको उसको उससे उतरना।
अयोध्या का भी चाहिएगा।
तो काफ़ी अगर मेरी बल्कि एक आर्टिकल में एक पूरा मैप दिया है मैंने ना एक्सप्रेस वेज का उससे आप देखेंगे तो आप देख पाएँगे आप कहाँ कहाँ कैसे जा सकते हैं।
हाँ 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 सारे एक्सप्रेसवेज मैप करके।
एक जगह मैप करके लगाए हैं।
ये जो इतने सारे आपने कहा एक्विजिशन हुआ अब देखो कितना 600 किलोमीटर लगभग गंगा एक्सप्रेसवे हाँ और लगभग ये कितना 1500 किलोमीटर का हो जाएगा।
हम्म। ठीक है उसमें और बारह जिलों से तो हो जाता है।
एट the सब मिल चलो उसमें से ये 400 400 जो हो चुका है उसको हटा देते हैं।
सब मिला के पंद्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर के एक्सप्रेस हो जाएगा। जी।
हज़ार तो है।
पंद्रह हज़ार तो, तो छः सौ तीन सौ तीन सौ बारह सौ तो ये हो गया नब्बे नब्बे का गोरखपुर।
बारह सौ हो गया
और मैं एन एच नहीं ऐड कर रहा हूँ इसमें। वो तो मोदी जी के खाते में जा रहे हैं।
हाँ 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 ये तो मेजर एक्सप्रेसवे है।
एन एच तो ऐड ही नहीं कर रहा हूँ मैं अभी ना। एन एच गिनेंगे तो फिर अलग ही। ये मेजर एक्सप्रेस वे हैं जहाँ पे आपकी दूरी मैं देखो आप दूरी बताता हूँ। दस दस घंटे की दूरी चार चार घंटे में आप समझ रहे हैं, दस घंटे और चार घंटे।
हाँ India में किलोमीटर से तो होता ही नहीं था ना कितने घंटे में पहुँचना है उस हिसाब
हाँ ये होता था। हाँ कोई मुझसे पूछता ना कि भाई कि कितना दूर है, वो कहता था सौ किलोमीटर। वो छोड़ो, बताओ कितना समय लगता है, कितना समय लगता है ना, क्योंकि सौ किलोमीटर में भारत में दो घंटे भी लग सकते हैं और दस घंटे भी लग सकते हैं।
हाँ हाँ, पटना से बेगूसराय जाओ तो है तो बिल्कुल कित, कितना थोड़ा ही डिस्टेंस है लेकिन पाँच छः घंटे लग जाते हैं आराम से।
जी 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 जी। तो दस दस घंटे के डिस्टेंस है जो साढ़े तीन चार चार घंटे के हो गए। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ है वो अखिलेश यादव को हुआ है कि वो आजमगढ़ उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है।
हम्म।
लखनऊ से जाने में पहले पाँच एक घंटे लगते थे, अब डेढ़ दो घंटे लगेंगे। वो जाते नहीं थे।
हाँ हाँ
ढाई साल में ढाई ढाई साल से सांसद है, उन्नीस उन्नीस से ढाई साल में ढाई बार नहीं गए। अब कम से कम जा पाएंगे वहाँ पर, आसानी से जा पाएंगे।
हाँ हम्म,
उनकी पार्लियामेंट में अटेंडेंस भी सैंतीस परसेंट है केवल, थर्टी सेवन परसेंट, मतलब लखनऊ से दिल्ली नहीं आ सकते महाराज।
हाँ
और यूपी की average attendance eighty four percent है।
हम्म
यूपी के सारे सांसदों की एवरेज अटेंडेंस एट्टी फोर है, अखिलेश यादव की थर्टी सेवन परसेंट है।
हम्म।
मतलब ये लोग वीकेंड पॉलिटिशियन है, मन करा तो राजनीति कर ली, मन करा तो नहीं, चुनाव के पहले दो तीन महीने में निकल गए। अब वो आजमगढ़ जा पाएंगे क्योंकि जाना आसान हो गया। <laughs>
मेरा सवाल ये था कि इतने सारे जब 1200, 1300, 1400 किलोमीटर बड़े एक्सप्रेसवे, कितने हजार किसान लखपति या करोड़पति बन गए होंगे?
जी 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 बन बन गया।
आपने थोड़ी बात की किसी से तो उनका जीवन में क्या परिवर्तन आ रहा है?
हाँ मैं, हाँ नहीं नहीं मैं मैं आपको सबसे, आपने इतना अच्छा डेटा पूछा है, मैं एक ट्रैक्टर बेचने वाली कंपनी के नाम नहीं लूँगा, उनके एक व्यक्ति के साथ बैठा था अभी पाँच छः दिन पहले, मैं लखनऊ में था, और उन्होंने बड़ा मज़े का डेटा दिया।
हम्म।
उन्होंने कहा जब भी जो जैसे बारह ज़िले हैं, बारह ज़िले में हज़ारों किसानों से खरीदी जाती है लैंड, तो वहाँ पे ट्रैक्टर सेल बढ़ जाती है।
हम्म।
मैंने कहा ऐसे ट्रैक्टर सेल का इसका क्या मतलब, उन्होंने तो ज़मीन बेच दी। कह रहे वो तो इधर की ज़मीन बेची, कहीं और भी ज़मीन है, उनके पास पैसा आ जाता है, और जब पैसा आता है तो उसका अच्छा उपयोग है ट्रैक्टर।
हम्म।
तो या तो ट्रैक्टर खरीद के किराए पे लगा देते हैं या फिर ट्रैक्टर खरीद के अपने खेत में लगाते हैं। तो मैं आपको एक आंकड़ा दूंगा, आपको मज़ा आएगा सुन के। दो हज़ार पंद्रह सोलह अखिलेश के अंतिम समय के दौरान करीब पचहत्तर छिहत्तर हज़ार ट्रैक्टर सालाना में बिके करते थे, है ना। ये ट्रैक्टर मैन्युफैक्चर एसोसिएशन का बिल्कुल फॉर्मल डेटा है।
हम्म।
अभी दो हज़ार बीस इक्कीस में डेढ़ लाख ट्रैक्टर एक साल में बिका करते हैं। कितनी जंप है? करीब छियासी परसेंट की जंप है।
और जब ये कोविड वाला साल था।
सब मिला के, मतलब on an average, on an average ये लाख के ऊपर तो हो गई है फिगर। अब ये दो हज़ार बीस इक्कीस में डेढ़ लाख के आसपास पहुंच गए। तो जो छिहत्तर हज़ार ट्रैक्टर थे तो छियालीस परसेंट की जंप है।
हम्म।
तो किसान समृद्ध अलग अलग तरह से हुआ है। तो किसान ज़मीन बेच के भी हुआ और भी कई कारणों से संपन्न हुआ है। तो किसान की संपन्नता भी दिखाता है ये।
हम्म।
और बहुत सारे जो जिसे कहते हैं कि एक चीज़ करती है तो उसके ऐसे कॉन्सिक्वेंस होते हैं जो हम सोच भी नहीं पाते कई बार, पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस जो होता है,
वही ना मैं मैं क्या वही मैं कह रहा हूँ कि जब इतना पैसा आ जाता है, देखो एक तो ये भी डर भी रहता है कि यार ये वो जैसे गुड़गांव के साइड हुआ तो मजाक बनते थे कि एक कोठी बना ली, एक पजेरो ले ली, फलाना दिखड़ा, तो वो शायद वहां पे भी होगा, नोएडा में भी हुआ है।
तो कुछ तो होता है ना उसका। हाँ। मतलब जी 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 जी। देखिए हर तरह के लोग होते हैं, हर तरह के लोग होते हैं। दस परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट लोग थोड़े से, जैसे मैं कहूँ पैसे उड़ा देते हैं। वो तो देखिए हम वैसे भी नॉर्मल लाइफ में भी होता है ना, सबकी सैलरी अगर तीन एम्प्लॉई हैं, तीनों की अच्छी सैलरी, एक उसे सेव करता है, अपने परिवार के लिए लगाता है, घर खरीदता है, एक आदमी उसको उड़ा देता है, तो वो तो अलग बात है।
उड़ा देने वाले। हम्म। हम्म। लेकिन जब पैसा आता है तो एजुकेशन में भी ये होगा वो ट्रांसलेट।
एजुकेशन में करता है, न्यू, न्यूट्रिशन में होता है, आदमी अपने खाने का स्तर अलग बदल देता है, अपने पहनने का स्तर करता है, बाहर शिक्षा अपने अगर शहर में अच्छी शिक्षा नहीं तो बाहर शिक्षा के लिए जाता है, बिजनेस शुरू करे।
हम्म एग्जैक्टली। और क्या पता बिजनेस शुरू करे वहाँ पे लोगों को नौकरी भी मिलेगी।
तो सी चेंज आता है, मतलब सी चेंज आता है आ, उस एरिया में।
हम्म।
हमने देखा ही है इस आगरा वाली बेल्ट में कितना फ़र्क पड़ा है।
हाँ काफ़ी मतलब ये सोश, सोशल हाँ वो बता रहे थे आप।
जी, एक्सप्रेस वे तो बड़ी, हाँ मैं आपको जॉन एफ केनेडी का स्टेटमेंट बोलने वाला था बात। तो जॉन एफ केनेडी ने कहा था कि America does not have good roads because America is rich.
हम्म।
Because America has good roads, America is rich. So एक अच्छी सड़कें एक प्रदेश को या एक देश को रिच बना देती हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि अमेरिका रिच था इसलिए उन्होंने अच्छी सड़कें बना दी, क्योंकि वहाँ अच्छी सड़कें बनी और उसमें इन्वेस्ट करा गया इसलिए अमेरिका रिच हुआ। क्योंकि कनेक्टिविटी हर तरह की कनेक्टिविटी, चाहे वो फ़ोन की हो, चाहे वो इंटरनेट की हो, चाहे वो बिजली की कनेक्टिविटी हो, चाहे वो सड़क की कनेक्टिविटी हो, चाहे वो हवाई जहाज़ की हो, चाहे वो रेल की हो, वो डिस्टेंसेस कम करती हैं, समय बचाती हैं और एक अनवायबल बिजनेस को भी, मतलब सोचिए अब एक आजमगढ़ का मिल्क फार्मर है, वो नहीं सोच सकता ना मैं लखनऊ में बेचूंगा, पाँच घंटे दूध को लेकर वापस आएगा उतने में तो दूध ही फट जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब वो डेढ़ घंटे में सोच सकता है, दो घंटे में सोच सकता है वो।
हम्म।
तो बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं जो अब सोच ही नहीं सकते थे वो बिजनेस वायबल हो जाएंगे अब, क्योंकि डिस्टेंसेस शॉर्ट हो।
अब सब्जियां ही ले लो।
सब्जियां पेरिशेबल होती हैं, फल पेरिशेबल होते हैं, उनका बिजनेस ही साइकिल चेंज हो जाती है और आप एक नए मार्केट में सेल कर पाते हैं।
हम्म। अच्छा स्टेट हाईवेज में भी कुछ बदलाव है?
स्टेट हाईवे में हाँ मैंने संख्या दी है कि कितना बड़ा स्टेट हाईवे, जो भी कोई हज़ार किलोमीटर का स्टेट हाईवे में भी अच्छा काम हुआ है।
तो मतलब सिर्फ डबल इंजन नहीं मतलब अपना भी इंजन सही काम कर रहा है।
अपना भी इंजन है, अंजब इंजन बहुत अच्छा काम कर रहा है।
अच्छा तो ये किसानों में अ, खासकर कि अ, Uttar Pradesh के अ, पश्चिमी भाग में गन्ना किसानों का बहुत बड़ा मतलब हजारों करोड़ों का दस दस हजार करोड़ के पेंडिंग ड्यूज रहते थे।
जी। बताता हूँ मैं आपको,
तो मैं अभी छब्बीस नवंबर को का डेटा देख रहा था तब तक का डेटा एक दिसंबर को शायद अ, संसद में रखा गया।
कोई ये 2021 की बात बता रहे हैं?
उसमें हाँ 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 ये एक दिसंबर पच्चीस पच्चीस दिन बीस दिन पहले की बात है।
हाँ अभी, हाँ हाँ एक दिसंबर जो गया
अ, तब वो डेटा में आया कि 2019-20 का जो सेशन था एग्रीकल्चर का उसमें एक भी जीरो ड्यू है शुगर केन का।
एग्रीकल्चर का, जी जी
2020-21 का जो अभी चल रहा है दो हज़ार बीस इक्कीस का अभी मतलब ख़त्म हो गया है बाईस का चल रहा है तो वहाँ का सैंतीस सौ करोड़ बचा है out of thirty three thousand crore तो मतलब लगभग दस परसेंट भी नहीं नहीं बचा है।
हम्म जी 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 करोड़ नहीं बचा।
तो एक मैं ये समझना चाहता हूँ कि ये दिक्कत क्या होती थी, ठीक है, और एक ये सु, मतलब सुधार किया तो क्यों किया, क्योंकि पैसे की तो कोई कमी नहीं थी, पैसा तो फेंकते थे कि भाई दस हज़ार दे दिया, बीस हज़ार दे दिया, लेकिन वो पहुंचता नहीं था।
हाँ बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है ये। हाँ हाँ नहीं नहीं ये थोड़ा ये थोड़ा अलग है आर्यन। देखो हाँ, एक तो इसमें दो तीन बातें मज़े की, आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा।
हाँ।
ये होता है अगर प्रश्न अच्छे हों तो जवाब भी अच्छे आते हैं। देखिए वेस्ट में, वेस्ट गन्ने की बेल्ट है, वहाँ पे जो जो धान और गेहूं की जो खेती होती है वो मिनिमल है, वो सब अपने यूज़ के लिए ज़्यादा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बेचने के लिए कम होती है। तभी वहाँ पे जो मंडी वाला जो, क्योंकि गन्ना को आप मंडी में नहीं बेचते हैं, गन्ना कैश क्रॉप है मतलब गन्ना वो छील के खाने के लिए तो आप थोड़ा बहुत ले लेते हैं ना, वो उसका कोई मेजर यूज़ नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म जूस पीस पीने
या तो वो, या तो वो जाता है शुगर की उसमें, या जब वो बच जाता है वो गुड़ गुड़ बनाने वालों के पास, खांड बनाने वालों के पास जाता है। अब जो सत्तर अस्सी परसेंट जो मिले हैं वो वो सरकारी नहीं, वो प्राइवेट मिले हैं, ठीक है।
अच्छा।
तो आपने प्राइवेट मिल को बेचा, अब पैसा कौन देगा? प्राइवेट मिल, सरकार नहीं देगी। तो अब आपको अजीब लगेगा कि सरकार को नहीं देना था ये पैसा, ये पैसा प्राइवेट कंपनियों को, प्राइवेट मिलों को देना था। अब आप कहेंगे इसमें सरकार क्या कर लेगी?
हम्म।
तो सरकार ने बड़े स्मार्ट नियम बनाए। कैसे नियम बनाए? एक चीज़ होती है बैंकिंग में एस्क्रो अकाउंट, आपने वर्ड सुना होगा।
हम्म हम्म हम्म।
एस्क्रो अकाउंट होता है कि मान लिया मेरा अकाउंट है, मैं यूज़ कर सकता हूँ, आपका अकाउंट है, लेकिन हम दोनों ने मिलकर एस्क्रो अकाउंट बना दिया तो स्पेशल पर्पस के लिए, और हम दोनों के साथ ही सिग्नेचर के वो निकल पाएगा और वो उसी पर्पस के लिए हम पे कर पाएंगे।
कुछ स्पेशल पर्पस के लिए। हम्म हम्म हम्म।
अगर मैंने कहा है, मतलब मैं छोटा, ये इस एस्क्रो अकाउंट से जो मेरे और अरहंत के बीच में, उससे केवल ये बॉटल खरीदी जाएंगी, तो आप उससे फिर ये माइक नहीं खरीद सकते।
हम्म। हम्म।
तो एस्क्रो अकाउंट बनाया गया जिसका पर्पस था कि जो भी शुगर की बिक्री से चीनी मिल को पैसा आएगा उसका 85% आपको इस एस्क्रो अकाउंट में डालना पड़ेगा। 15% आप अपने ऑपरेशनल एक्सपेंस में यूज़ कर सकते हैं, उसको और भी एक्सपेंस है ना, उसको बिजली का बिल देना है, उसको अपने और स्टाफ का पेमेंट करना है।
हम्म।
15% आप, क्योंकि 85% वही होता है, आपको 85% इस एस्क्रो अकाउंट किस किस के बीच में, जो उस जिले का गन्ना अधिकारी है और उस जिले और उस मिल का मालिक है, उस मिल का रिप्रेजेंटेटिव। अब ये 85% आ गया तो अब आपको पेमेंट करना आसान, आप, आप पेमेंट करना ही पड़ेगा, उसका पर्पज ही पेमेंट है, केवल किसानों को पेमेंट के लिए बनाया गया है वो।
तो ये पहले सरकार जब पेमेंट कर देती थी
नहीं, सरकार, ये बात सरकार नहीं पेमेंट करती है
तो ये कहते क्यों है कि रिलीज कर दिया दस हजार करोड़ हमने, सात हजार करोड़?
ना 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 ना, वो तो कॉर्पोरेट की जो छोटी सी मिलें, जो कॉपरेटिव की मिले हैं, जो कॉपरेटिव की कम संख्या की पंद्रह बीस परसेंट है।
अच्छा। ओके।
अब आपको किसी तरह से या तो दबाव बनाना है, तो दबाव बनाने के कई तरीके हैं। आपने कुछ सरकार का एक दबाव बनाया, आपने उस पर केस कर दिया, लेकिन आप देखिए केस करके कब तक करा लोगे? कोई चीज़ आप दबाव से नहीं बना सकते। तो आपने सिस्टम बना दिया कि भाई तो चीनी मिलें नहीं पे करती थी, चीनी मिलें एक साल का अगले साल एक साल, और सरकार इन पर दबाव नहीं बनाती थी, ना अपनी चीनी मिलों का पैसा दे पाती थी।
हम्म।
तो अपनी चीनी मिलों का तो पैसा निकल ही रहा है, अपनी मतलब जो सरकार की अपनी है, जो जो सरकारी है या सहकारी है या कोऑपरेटिव की है, इन पे एस्क्रो अकाउंट बनाए गए।
हम्म। हम्म।
और जो एक गन्ना पर्ची मिलती है कि भाई आप मैं इतनी इतनी खरीदूंगा, इतना आपका पेमेंट है।
हाँ।
अब वो मोबाइल पे आने लगी।
इतना डाला है।
एक ऐप है ई गन्ना ऐप, उसके 45 लाख डाउनलोड है, गूगल में इसकी रेटिंग है 4.2 4.3, किसानों ने डाउनलोड करी हुई है, कुछ सीएससी की मदद से यूज़ करते हैं उस ऐप को।
हम्म।
तो गन्ने में जो भुगतान हुआ है, जब योगी की सरकार आई 2017 में, तो करीब ढाई साल का पेमेंट पेंडिंग था उस समय, बहुत सारे लाखों किसानों का, और वो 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 पेमेंट हुआ उस समय। तो गन्ना किसान तो खुश है। हाँ, कभी विपक्ष कहेगा कि इन्होंने तो कहा था पंद्रह दिन में, लेकिन इन्होंने तो दिया पच्चीस दिन में, मतलब हमने ढाई साल से नहीं दिया था, इन्होंने पंद्रह कहा था और दिया एक महीने बाद। बस इतना ही विपक्ष के पास एक छोटा सा पॉइंट बचा, इन्होंने पंद्रह दिन में नहीं दिया।
लेकिन कोई तो कारण है कि जैसे 2020-21 इक्कीस का मतलब इक्कीस का मार्च में हो गया था ना ख़त्म।
जी। मार्च में खत्म हो गया था।
तो अभी दिसंबर चल रहा है तो अभी भी मतलब लगभग सैंतीस सौ करोड़ बचा है।
जी। हाँ दीदी क्योंकि बड़ा
तो ये क्या कोई कोई कारण होगा कि कुछ किसानों का रह जाता है?
नहीं, मैं वही कर रहा हूँ क्योंकि बड़ा पुराना ट्रेडिशन कुछ किसानों का नहीं, कुछ मिलों की पेमेंट रह जाती है। जैसे कोई जो वेल वेल फंक्शनिंग मिल्स हैं, जिनके जिनके पेमेंट्स ठीक से हैं, वो तो चल जाती हैं।
ओ अच्छा हाँ।
तो अब कोशिश करा जा रहा है कि या तो अनुदान दे के या लोन दे के इन मिलों को अपग्रेड करा जाए, इनके प्रोसेस ठीक कर जाए।
हाँ हाँ हाँ।
जो अपनी मिलें हैं, बहुत सारी जो चीनी मिलें सरकारी मायावती जी के समय बिल्कुल औने पौने दामों में बेची, बल्कि उसमें सीबीआई केस चल रहा है, कई लोग उसमें कन्विक्ट भी हुए हैं, उनको दोबारा रिवाइव करा गया।
अच्छा।
तो मैंने किताब में बिल्कुल डिटेल है, जिलेवार कौन कौन सी मिल को रिवाइव करा है, वो कब शुरू हुई, कब खत्म हुई, उसकी टीसीडी क्या है, कितनी क्रशिंग कैपेसिटी है।
हम्म।
पूरे Uttar Pradesh की क्रशिंग क्रशिंग कैपेसिटी बहुत बढ़ गई। Uttar Pradesh फिर से पिछले चार साल से चीनी में नंबर वन है, जो Maharashtra हो गया था बीच में, बहुत पहले कभी हुआ करता था Uttar Pradesh नंबर वन, फिर से नंबर वन आ गया।
हम्म।
तो गन्ना किसानों का जीवन तो बहुत मीठा हुआ है, जो गन्ना जो मीठा मिठास उगाते हैं उनका खुद का जीवन बहुत मीठा हुआ।
हम्म। वो एक एक क्रिटिसिज्म ये था कि बढ़ा नहीं रहे रेट वो अब भी बढ़ा भी दिए हैं।
वो वो भी वो भी बढ़ गया, पच्चीस रुपये बढ़ गया, वो रेट भी बढ़ गया।
हम्म। लेकिन वो चार साल में पाँच साल में बढ़ा तो वो क्रिटिसिज्म रहेगा कि यार ये तो देश में सबसे ज़्यादा होना चाहिए ये थोड़ा बहुत तो चलता रहता है।
देखिए वो तो वो रहेगा वो, हाँ हाँ जी जी।
बट हाँ मतलब ये भी अ, मीलों का भी ये होता है ना कि एफिशिएंसी शायद एक आधी मील की इतनी अच्छी नहीं होती क्या पता उनको पंद्रह की बजाय बीस पच्चीस परसेंट
बिजनेस है ना, देखिए अगर हम तीन लोग हैं, पांच लोग हैं, पांच लोग एक ही धंधा करते हैं, पांच लोग एक ही एफिशिएंसी से धंधा नहीं करते थे ना।
एफिशिएंसी। हम्म। बिल्कुल। तो शायद वो ट्वीक कर सकते हैं एस्क्रो में जैसे आपने कहा ना पंद्रह परसेंट उनको ऑपरेटिव एक्सपेंसेस क्या पता उनके इनएफिशिएंसी की वजह से पच्चीस परसेंट लगता हो इसलिए दिक्कत आ रही हो।
जी, उनके ऑपरेटिव एक्सेस ज़्यादा हो, हाँ पर ज़्यादा हो, दिक्कत आती हो तो वो भी अब देखिए, अब जब आप एक प्रॉब्लम को हेड ऑन ले लेंगे ना तो फिर वो सॉल्व होगी।
हम्म। हम्म।
अभी नाइन्टी परसेंट लोगों के लिए सॉल्व होगी, दस परसेंट के लिए और सॉल्व हो जाएगी।
क्योंकि अभी क्या है कि पहले दो साल में मिलता था अभी एक साल में मिल रहा है या छह महीने में मिल रहा है तीन महीने में तो लोग कहेंगे यार नहीं और तेज चाहिए हमको।
देखिए जनता तो जनता तो डिमांडिंग है और आप एक चुनाव तो अच्छा करके जीत सकते हैं, अगले चुनाव तो कोई याद नहीं रहेगा उसको, वो भूल जाएगा कि पहले दो दो साल में मिला करता था, आपका अब तीन महीने में क्यों मिलता है, आपने तो पंद्रह दिन कहा था, तो अच्छी बात है ना, यही तो दबाव है।
<laughs> तो वो आशाएं भी बढ़ जाएंगी। हाँ। हाँ। हाँ वही। हाँ। हाँ।
अब जनता इस सरकार पे भी दोबारा बनेगी तो दबाव डालेगी भाई आपने पंद्रह दिन कहा था, अब तो हमें वो दो साल से तीन महीने की आदत पड़ गई है, एक महीने की आदत पड़ गई है, अब हमें पंद्रह दिन में चाहिए।
हम्म।
और हाँ, ये सारा पैसा ऑनलाइन जा रहा है अरिहंत, ये सारा पैसा डीबीटी के थ्रू ऑनलाइन जा रहा है।
हम्म।
वो तो नरेंद्र मोदी ने व्यवस्था बना दी है। लोगों ने कहा अरे क्यों क्यों जैम ट्रिनिटी कर रहे हो, क्यों जनधन, क्यों आधार, क्यों मोबाइल, लोगों ने खूब कोविड में कितना फर्क पड़ा, सारी स्कीमें उसी पे बैठी हुई हैं।
वो तो अब पता चल गया कोविड में कितना फर्क पड़ा। हम्म। हम्म।
वो बेस है, अगर वो बेस ना हो तो मैं स्कीम नहीं बिठा पाऊंगा उसके ऊपर।
वो उसी का तो कारण है कि सौ में से सौ जा रहा है अभी लोगों तक।
हाँ, सौ में सौ जा रहा है। हाँ, पहले पंद्रह ही जाता था राजीव जी के समय, तो यह है।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा इसमें एक एक जो चैप्टर है वो अ, सांस्कृतिक जो पुनर्जागरण अ, जो यूपी हाँ जो यूपी में बिल्कुल जिसके लिए जाना जाता है यूपी क- मतलब कृष्ण राम सब सब सबकी भूमि है।
जी जी, मैं Cultural Renaissance बोलता हूँ उसको। हाँ जी बिल्कुल। जी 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 जी। राम कृष्ण शिवा सबकी सबकी नगरी।
और वहाँ पे अ, इन तीनों जगह का तो पता ही है काशी का मथुरा का और अ, अयोध्या का भी बहुत कुछ ध्यान।
जी जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। जी जी जी। जी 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 जी।
इसके इनके अलावा मैं ये सोच रहा था कि अ, भव्य मंदिर जो गोरखनाथ मठ अ, इनका तो महाराज जी का खुद है, वहाँ पे क्यों नहीं भव्य और बना रहे उसको?
जी जी जी। खुद है बहुत बड़ा।
ये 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 खुद ही नहीं कर रहे कि भाई नहीं मैं सीएम हूँ तो मैं यहाँ पे इतना नहीं करूँगा।
हाँ। नहीं ऐसी बात नहीं, वो तो काफ़ी काफ़ी भव्य है और गोरखपुर तो पहले ही एक धार्मिक नगरी रही है, पूरा नगर गोरखनाथ मठ है, उसी के आधार पर चलता है, मठ का बड़ा वहाँ पे लोगों के मन में विश्वास है।
हम्म।
लेकिन जितने भी नहीं, बहुत सारी चीज़ देखिए, अभी देखा ना, एम्स गोरखपुर आ गया, फर्टिलाइज़र फैक्ट्री आ गई, वहाँ पे आई का सेंटर आ गया, ब्रिज, वो सब तो हो गया।
लेकिन वो सीएम सिटी वाली बात आ रही है क्या? अच्छा। हम्म।
देखिए वो, और ये भी है कि सीएम सिटी नहीं भी होनी चाहिए ना, मतलब क्यों सीएम सिटी हो ना, स्पेशल नहीं है, सारे जिलों का है बहुत।
स्पेशल नहीं है जो औरों को मिल रहा है वो।
जो हाँ उस प्रदेश जैसे काशी है, काशी उस, उसका महत्व इतना है, उसमें बी एच यू है, उसमें घाट है, उसमें बाबा विश्वनाथ है, बहुत बड़ा सेंटर है, तो उसमें बहुत कुछ हुआ ही, हमने देखा है।
हम्म। हम्म।
काशी तो हम लोग सब गए हैं पिछले पाँच सात साल में।
हम्म।
तो जब हमने कुंभ देखा 2019 का जब कुंभ हुआ, क्या भव्य कुंभ हुआ मतलब। और अखिलेश यादव के समय जब कुंभ हुआ था उसमें आजम खां को प्रभारी बना दिया था, मतलब चिढ़ाने वाली बात, मतलब उन्हें कोई हिंदू नेता नहीं मिला, उन्हें कोई व्यक्ति नहीं मिला सनातन धर्म का, केवल तंग करने चिढ़ाने के लिए कि भाई मैं मैं बनाऊंगा तो पता था।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। वो तो तंग करने वाली बात है ना। हम्म।
और क्या भव्य कुंभ हुआ, उसमें एन आर आईज आए, उसमें सारे लोगों के राजनयिक आए, उसमें बड़े बड़े नेता आए, उसमें करोड़ों लोग आए, हाँ
वो मैंने काफ़ी अच्छे से कवर किया था उसमें किस तरीके से टेक्नोलॉजी का फर्स्ट टाइम बहुत सारी चीज़ें हुई थी।
टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। और आपने सफाई देखी थी वहाँ पे, मतलब आप ऐसे करके एक पान पराग का पैकेट तक नहीं ढूंढ सकते, उसके लिए भी कम से कम लाखों सफाई कर्मी लगे थे, और जिनके मोदी ने जाके उनके उनके पैर तक धोए कि भाई ये कुंभ अलग है।
सफाई भी थी। हम्म।
और उसमें सबसे अच्छी चीज़ थी सफाई, आपको दिखती थी, आपको नदी के पास जो बालू दिखती थी उसमें कुछ छोटा सा भी आता था तो वो आदमी चिमटा सा लेके आता था और वो पन्नी लेके चलते थे, रेड ड्रेस में बढ़िया स्वच्छता प्रहरी।
हम्म। हम्म। जगह जगह।
और वो घूम, आप इधर देखो तो आपको चार पांच इधर दिखेंगे, वो बस वो उनको इक्विपमेंट बहुत अच्छे मिले थे, अच्छी जगह उनको रहने का मिला था, ग्लव्स पहन के, मास्क पहन के, अच्छे उस समय भी मास्क पहन के रहते थे वो लोग, अच्छे से वो लोग पिक करते रहते थे, पन्नी बांधते थे, बिल्कुल साफ रखते थे।
बिल्कुल। मैं टॉयलेट के ऊपर ही पूरा इतना बड़ा वो था कि किस तरीके से वो मैनेजमेंट सप्लाई चेन जो पूरा मैनेज किया।
अलग अलग तरह के टॉयलेट थे, बायो टॉयलेट्स लगाए गए थे, मतलब जब आप ऐसे ऐसे थे, मैंने संख्या लिखी है, आप ऐसे ऐसे आप गर्दन घुमाएं आपको टॉयलेट इधर दिख जाएगा, टॉयलेट इधर दिख जाएगा, महिलाओं के अलग टॉयलेट, बहुत सुंदर था, बहुत सुंदर कुंभ था।
बिल्कुल। डेढ़ लाख दो लाख कितने थे? जबरदस्त। हम्म। हम्म। इसके इनके अलावा भी कुछ और?
हाँ तो कुंभ हुआ काशी विश्वनाथ में, हमने देखा, हमने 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 देखा जो जो अयोध्या में हो रहा है वो हो रहा है। अयोध्या नगरी पहले से, जब मंदिर का वर्डिक्ट नहीं आया था तो अयोध्या नगरी बहुत अपग्रेड हो गई थी, उसके तारों को नीचे करना, उसके तालाबों को साफ करना, उस पर घाट करना, और दीपोत्सव, दीपोत्सव अपने आप में उस जगह को इंटरनेशनल लेवल पर ले जाता है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
पहले 2017 में आप ओयो में, मेक माई ट्रिप में सर्च करो, आपको एक होटल दो होटल दिखता था। अब सब होटल ने अपने आप को अपग्रेड कर लिया।
वो भी फैजाबाद में थोड़ा ढंग का।
वो भी हाँ, मेन मेन जो लार्जर अयोध्या, अब तो फैज़ाबाद नहीं जिला बचा, अब जो लार्जर अयोध्या है टाउन के बाहर, वहाँ दिखता था।
हाँ हाँ। हाँ।
अब कई होटलों ने अब आपको अपग्रेड करा। जब दीपोत्सव होता है तो वहाँ कोरिया की फर्स्ट लेडी आती हैं, इंडोनेशिया से, थाईलैंड से, राम, रामायणा के मंचन करने आते हैं।
हम्म। और अभी तो शुरुआत है।
हाँ, और जो दिए जलाने की संख्या है उस पर गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड हुआ है। जो दिए बनाने वाले हैं उसके लिए माटी बोर्ड बन गया है, वो बहुत सारे पैसे कमा रहे हैं। तो बहुत सारा आर्थिक
वो भी मैं देख रहा था वहाँ पे आसपास के गाँवों के लिए वो एक बड़, बहुत बड़ा इकोनॉमिक का सोर्स हो गया है।
इकोनॉमिक इकोनॉमिक जी भैया वहाँ पे सारे होटल, वहाँ पे आप किसी पीक दिन चले जाएँ तो होटल भरे होते हैं, वहाँ पे सारे फेस्टिवल बहुत बड़े हो गए हैं, सबका स्तर हो गया है।
हम्म। अरे मेयर मेयर भी नहीं था उस वो जो 2017-18 में ही बनाया था।
पूरे भारत में अब तो हाँ म्युनिसिपल, उसको म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बना दिएगा, पहले मेयर बने हृषिकेश उपाध्याय, बहुत सुंदर बहुत सुंदर काम हुआ।
हाँ हाँ हाँ।
और ऐसे देव दीपावली बहुत बड़ी हो गई, उनमें बहुत सारा फंड मिलने लगा।
और इन, इन लोग इसको ना सिर्फ अ, अध्यात्म के नज़रिए से देखते हैं, जबकि ये एक अ, अपने आप में एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम बन जाता है इकोनॉमी को ड्राइव करने का भी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये बनता है, ये बिल्कुल बनता है, ये बिल्कुल बनता है। और मैं आपको बताऊंगा कि भारत में करीब डेढ़ सौ, दो सौ ऐसे टाउन हैं जो केवल रिलीजियस economy पे चलते हैं भारत के। तिरुपति तिरुपति का अरंत जो एक साल की जो economy है वो तीन हज़ार करोड़ की economy है।
हम्म।
गणेश विसर्जन मात्र मुंबई में पाँच सौ करोड़ की economy है। कांवर यात्रा जिससे हमारे लिबरल मित्र बहुत चिढ़ते हैं, वो ढाई सौ, तीन सौ करोड़ की economy है।
हम्म।
केवल वो जो पंद्रह बारह दिन आपका का, कांवर चलता है वो वो economy है।
हम्म।
फिर चाहे वृंदावन हो, गोकुल हो, बरसाना हो, नंदगांव हो, गोवर्धन हो, सब में बहुत विकास हुआ है, सब में बहुत विकास हुआ है। कहीं पे सड़की का, सड़कों का चौड़ीकरण, कहीं पे तारों को अंदर करना, कहीं पे प्लेटफॉर्म्स को इम्प्रूव करना, नए सुविधा केंद्र बनाना। तो अब जब आप इन स्थानों पे जाते हैं तो आपको एक अलग सी आभा दिखती है। तो एक, एक योगी मुख्यमंत्री का जो यौगिक आभा है वो बहुत जोर से दिखता है।
फर्क तो है। ये मैं वो एक एक वीडियो भी आई थी अभी अ, बहुत वायरल हुई दो तीन दिन पहले।
जी जी
अ, वेस्ट यूपी के कोई किसान थे तो वो पूछ रहे थे कि भाई योगी अ, ये लोग कह रहे हैं कि योगी ने खा लिया प्रदेश और ये वो, बोले वो कहाँ जाएगा खा के, उसके ना बीवी है ना बच्चे हैं, किसके लिए खाएगा।
हम्म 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 खा के जाएगा, इसके लिखाएगा।
तो ये एक बहुत बड़ा लोगों को लगता था कि बहुत बड़ा परिवारवाद जो चल रहा था ना पहले, चाहे अखिलेश यादव अ, मुक- मुलायम सिंह यादव का परिवार जिस तरीके से था, तो ये बदलाव भी बहुत बड़ा है।
जी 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 बहुत बड़ा बदलाव है, बहुत ही बड़ा बदलाव है। और जो नरेंद्र मोदी जब 2014 में आते हैं तो चाहे वो संज्ञा बिल्ली की चाय वाला बन गया, लेकिन कैसे वो स्तर से उठ के आए, हमें उनकी माँ तो कभी कभी हम टीवी में देख लेते हैं, उनके कौन उनके भाई बहन हैं, कौन उनके उनके रिश्ते नाते हैं, हमें कुछ नहीं पता। सेम Yogi Adityanath का जो मैंने उन पिछली किताब में the monk who became chief minister में लिखा है, मुझे बड़ी मुश्किल हुई उनके एक एक व्यक्ति को ढूंढने के लिए।
हम्म। हम्म।
कोई फूल बेच रहा है नीलकंठ के रास्ते में, कोई फौजी है, कोई स्कूल में टीचर है। और इधर मैं अगर आता हूँ मुलायम सिंह यादव के परिवार में, तो अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो मैं एक पैराग्राफ पढ़ के सुनाना चाहूँगा।
हम्म।
ये है मेरे ख्याल से पेज 25 पे।
हम्म, मेरे पास इंग्लिश वाला है।
हाँ, पेज 25 पे मैं पढ़ के सुनाऊंगा आपको, हिंदी वाले से, हिंदी वाले से पढ़ के सुनाऊंगा मैं।
हाँ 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 हाँ, ठीक है।
तो आपको कुछ नाम बताऊंगा। और मुझे लगता है ये यादव राजनीति भी नहीं है, ये बस सैफई खानदान की राजनीति है।
बिल्कुल।
ये यादवों के भी सगे नहीं है, ये तो बस सैफई खानदान के सगे हैं।
हम्म।
मुझे पढ़ने दीजिएगा आप ये।
मुलायम सिंह यादव खुद कई बार संसद सदस्य और तीन बार Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री रहे। अखिलेश यादव Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री और Uttar Pradesh के विभिन्न लोकसभा क्षेत्रों से कई बार सांसद रहे। अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव कन्नौज से सांसद थी। मुलायम सिंह यादव के दूसरे बेटे प्रतीक यादव की पत्नी अपर्णा यादव ने समाजवादी के टिकट पर लखनऊ कैंट की सीट से 2017 का चुनाव लड़ा। मुलायम सिंह यादव के सबसे छोटे भाई शिवपाल सिंह यादव Uttar Pradesh में विधायक और मंत्री रहे। शिवपाल सिंह यादव के बेटे आदित्य यादव उत्तर Uttar Pradesh सहकारी संघ के अध्यक्ष रहे। मुलायम सिंह यादव के दूसरे भाई अभय राम यादव के बेटे धर्मेंद्र यादव Uttar Pradesh से तीन बार सांसद रहे। Uttar Pradesh धर्मेंद्र यादव की भाभी वंदना यादव हमीरपुर से जिला पंचायत के अध्यक्ष रही। अभय राम यादव की पुत्री, ये माया जाल है इन शब्दों का, आप सुनते रहिए।
कब खत्म होगा ये?
नहीं नहीं, अभी आपको सुनना पड़ेगा, एक मिनट और। अभय राम यादव की पुत्री शीला यादव जिला विकास परिषद की सदस्य रही। अभय राम यादव की दूसरी बेटी संध्या यादव मैनपुरी से जिला पंचायत की अध्यक्ष रही। मुलायम सिंह यादव के अन्य भाई राजपाल यादव की पत्नी पुत्री प्रेमलता यादव और अभिषेक यादव इटावा ज़िले के जिला पंचायत के अध्यक्ष रहे। मुलायम के दूसरे भाई रत, दूसरे मुलायम के भी दूसरे भाई रतन सिंह यादव के बेटे तेज प्रताप सिंह यादव, ये लालू वाले तेज प्रताप सिंह नहीं है, उनका नाम भी सेम है।
हाँ हाँ हाँ।
तेज प्रताप सिंह यादव मैनपुरी से सांसद रहे और तेज प्रताप सिंह यादव ने से ने मुलायम सिंह लालू प्रसाद यादव की बेटी से शादी भी करी। ये हो गया। रतन सिंह यादव की बहू मृदुला यादव सैफई की प्रखंड विकास परिषद में रही। मुलायम सिंह यादव के चचेरे भाई रामगोपाल यादव, वो उन्नीस सौ बयानवे से राज्यसभा के सांसद हैं। रामगोपाल वर्मा के बेटे अक्षय यादव Uttar Pradesh के फिरोजाबाद के सांसद रहे।
हाँ।
तो ये मायाजाल मैं आपके दर्शकों को और अपनी किताब में इसलिए लगा, आप थोड़ी देर कंफ्यूज हो गए इतने सारे यादव, कि ये ये था परिवारवाद, ये हल्का फुल्का नहीं है, केवल अखिलेश और मुलायम तक सीमित नहीं है, केवल ये रामगोपाल वर्मा और शिवपाल तक सीमित नहीं है, उसका भाई, उसकी पत्नी, उसका साला, उसका दामाद, सबको कैसे मैं राजनीति में लाऊं, उसकी काबिलियत है नहीं है, उसने कोई सामाजिक काम करा है नहीं है, क्योंकि वो सैफई खानदान से आता है, क्योंकि वो मुलायम के खानदान से आता है।
हम्म।
और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी हैं, दूसरी तरफ Yogi Adityanath, जिनके परिवार का आपको मालूम ही नहीं है कौन उनका परिवार, कौन उनके माँ, कौन उनके पिता, फोटो भी दिखा दो, पड़ता है, अभी लोगों को पता लगता है कि आप राजनीति में आए क्यों हैं।
हम्म। तो ये लोगों को बहुत बहुत असर पड़ रहा है ना ये बहुत डिसाइडिंग फैक्टर है।
मैं एक, एक उदाहरण से ख़त्म करूंगा बात, काफ़ी लंबी चर्चा हो गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप राजनीति में आए क्यों हैं? आप राजनीति में अपनी फैमिली प्लानिंग करने के लिए आए हैं, <laughs> अपनी वेल्थ प्लानिंग करने के लिए आए हैं कि प्रदेश की वेल्थ प्लानिंग करने के लिए आए हैं? दो उदाहरण दूंगा। Yogi Adityanath के पास पहली फाइल जो आई जब वो मुख्यमंत्री बने, आई कि आप कौन सी गाड़ी खरीदेंगे, तो उन्होंने गाड़ी क्यों खरीदनी है, मतलब यही परिपाटी है। जब मायावती आई तो उन्होंने करीब एक डेढ़ करोड़ की लैंड क्रूजर खरीदवाई बुलेट प्रूफिंग के साथ। फिर जब अखिलेश यादव आए तो उन्होंने दो मर्सिडीज़ गाड़ी खरीदवाई, सात करोड़ की आई बुलेट प्रूफिंग के साथ। तो मुख्यमंत्री ने कहा उन गाड़ियों का क्या हुआ? उन्होंने कहा वो भी हैं, लेकिन परिपाटी है, नया सीएम नई गाड़ी से शुरू करता है।
हम्म।
तो उसने कहा कुछ नहीं, फाइल फेंको और वो गाड़ी में छोटा सा खर्चा मैं भी करवाऊंगा, उसमें ढाई सौ रुपये खर्च करो और जो सीट है आगे वाली उसका रंग है उसमें भगवा कपड़ा लगा दो, वो भगवा कपड़ा मुझे त्याग की याद दिलाएगा, मुझे ये याद दिलाएगा कि ये कुर्सी मुझे जनता ने दी, मेरी कुर्सी नहीं है, ये कार मेरी नहीं है, केवल एक साधन है जब तक मुझे ये ये पद दिया गया। अभी आप एक, एक माइंडसेट का डिफरेंस देख रहे हैं। एक आदमी कह रहा है मैं लैंड क्रूजर जब तक शुरू करा तब मैं अपना सीएम बनूँगा, मैं दो मर्सिडीज दिलवाऊंगा, तब मैं अपना काल शुरू करूंगा। दूसरा उदाहरण, मुख्यमंत्री ने सबसे पहले आते ही पिछले कई सालों के बजट स्टडी करे कि कैसे Uttar Pradesh सरकार पैसे खर्च करा करती थी। उनको एक मत बड़ा खटखटाया कि वो था Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री और मंत्रियों का टैक्स।
हम्म। हम्म।
वीपी सिंह, अगर आपको पता है, जो देश के प्रधानमंत्री रहे, वो, वो Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री भी रहे।
बिल्कुल। हम्म।
उन्होंने एक लॉ पास करा कि Uttar Pradesh का मुख्यमंत्री और Uttar Pradesh के मंत्री टैक्स नहीं पे करेंगे, मतलब पे करेंगे, उनके टैक्स सरकार पे करेगी।
हम्म। हम्म।
और ऐसे ही चलता रहा। मायावती जो अपने इलेक्शन डिक्लेरेशन में नब्बे सौ करोड़ डिक्लेयर करती हैं, उन, उन्होंने भी कभी नहीं सोचा कि टैक्स हमें खुद देना चाहिए।
हम्म।
क्या पता वीपी सिंह के समय गरीब होते हों विधायक, पता नहीं।
हम्म।
अ, ब-, अखिलेश यादव जिन्होंने अपनी पत्नी के साथ करीब पैंतीस चालीस करोड़ की संपत्ति डिक्लेयर करी अपने इलेक्शन के पेपर्स में, उन्होंने, उन्हें भी कहीं दिमाग में आया। योगी ने कहा भाई मेरा बाबू, मेरा क्लर्क टैक्स देता है, मेरा बाबू टैक्स देता है, मेरे ऑफिसर टैक्स देते हैं, मेरा, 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 मेरा पुलिसकर्मी टैक्स देता है, मेरी जनता टैक्स देती है। जब गरीब से गरीब अमीर से आदमी टैक्स दे कर सकता है तो मंत्री मुख्यमंत्री टैक्स क्यों नहीं देगा? और वो चालीस साल से आला एक से स्ट्राइक हो गया कि भाई टैक्स दिया जाएगा, हम भी टैक्स देंगे जैसे सब देते हैं। और ऐसे अनगिनत एग्जाम्पल मैंने अपनी किताब में दिए हैं जो एक योगी लाता है टेबल पे, और वो योगी सोच सकता है कि मेरा, मेरी फैमिली प्लानिंग वेल्थ प्लानिंग के लिए नहीं आया हूँ मैं यहाँ पे। मठ के थ्रू मैं कुछ जिलों में अपना काम कर पाता था, अब पूरे प्रदेश कैनवस बड़ा हो गया मेरा, मैं पूरे प्रदेश में काम कर पाता हूँ।
आखिरी सवाल अ, योगी जी के बारे में, आखिरी आखिरी हाँ चलो <laughs> काफ़ी रात हो गई है <laughs> बारह बजने वाले हैं।
जी रिकॉर्डिंग कर दी
अ, तो मतलब एक उनका जो काम करने का तरीका जो है ना, वो किस तरीके का है, किस तरीके से वो सोचते हैं, ये तो इस इस तरीके की बातों से पता चलता है।
जी। जी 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 जी
लेकिन डिसीजन मेकिंग कई बार क्या होता है कि जैसे हमने कोरोना में देखा, जब उनको खुद कोरोना हो गया था तो एक जो बाबू लोग कह लो या उनका एक वो आ गया था, उसके बाद काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ।
जी जी जी
जब वो वापस आए ठीक होके तब थोड़ा सुधार आया।
जिले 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 गए फिर।
और ये कई बार देखने को मिलता है जब एक ऐसी घटनाएं हुई हैं लॉ एंड ऑर्डर की भी, जहाँ पे पुलिस की इनसेंसिटिविटी देखने को मिलती है, फिर थोड़े दिन बाद जब मीडिया का वो होता है तो वो थोड़ा संभलते हैं। तो ये बार बार देखने को मिलता है। और एक क्रिटिसिज्म ये आता है कि यार ये तो इसको योगी को सारे जो बाबू लोग हैं वो पागल बना रहे हैं, उनको बुद्धू बना रहे हैं। तो ये जो परसेप्शन है ये कैसे, कितना ठीक है कितना गलत है?
हम्म, हाँ नहीं मेरे ख्याल से ऐसा नहीं। देखिए देखिए Yogi Adityanath जैसा एक्सपीरियंस मुख्यमंत्री Uttar Pradesh को नहीं मिल सकता था। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? तीन चार कारणों से कह रहा हूँ। Yogi Adityanath जब मुख्यमंत्री बने, शायद वो पहले ऐसे किसी भी प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे जो पांच बार सांसद रहने के बाद मुख्यमंत्री बना हो। मेरे ख्याल से ऐसा कोई और उदाहरण नहीं होगा। और मैं क्यों कह रहा हूँ, जब आप सांसद बनते हैं तो सांसद बनना अपने आप में एक एजुकेटिव प्रोसेस है। और उनके हर संसद सत्र में उनके जो वो प्रश्न पूछ रहे हैं, जिन डिबेट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी जो अटेंडेंस है, उनके जो प्राइवेट मेंबर बिल्स हैं, वो नेशनल एवरेज से भी ऊपर हुआ करते थे।
हम्म।
और मैंने एक बार अपनी पिछली किताब में राहुल गांधी से उनका डेटा कंपेयर करा तो राहुल गांधी ने ज़ीरो क्वेश्चन पूछे तो उन्होंने चौवन क्वेश्चन पूछे हैं। राहुल गांधी ने पाँच डिबेट में पार्टिसिपेट किया तो उन्होंने
राहुल गांधी कोई मापदंड नहीं हो सकते भैया।
नहीं, नेता तो बड़े हैं भैया, टीवी टीवी में रोज दिखाया जाता है उनको।
फिर भी वो रहने दो उनको, काम के उस पे मत करो प्लीज।
हाँ। हाँ नहीं, और नहीं, जब मैं उन्हें नेशनल एवरेज से कंपेयर करता हूँ तब भी Yogi Adityanath ऊपर आते हैं, नेशनल एवरेज से भी ऊपर आते हैं, Uttar Pradesh के एवरेज से भी ऊपर आते हैं।
हाँ। हाँ, वो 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 ठीक है, बिल्कुल।
तो ऐसा ही उन्नीस साल से कर रहे हैं वो, कई स्टैंडिंग कमेटी में रहे, कई पार्लियामेंट्री कमेटी में रहे, कई कई विजिट्स में बाहर गए, देश के बाहर गए, देश में भ्रमण करा, तो उनको सरकारी कामकाज की पूरी समझ थी कि सरकारी काम टीचर के साथ, किसान के साथ सब्सिडी कैसे होता है, क्योंकि वो सालों से यही कर रहे हैं सांसद के।
हम्म।
फिर उनके अपने मठ में वो सालों से, पिछले 19-20 साल से जनता दरबार लगाते हैं, जिसमें हर जाति पंथ मत का 300-400 लोग आता है। गोरखपुर का नहीं, कई जिलों के लोग आते हैं, और उनका लेटर चाहे डीएम को लेटर लिख दिया, एसपी को लेटर लिख दिया, चाहे मायावती की सरकार हो, अखिलेश की सरकार हो, मुलायम की सरकार हो, डीएम काम करेगा ही करेगा, ऐसा उनका वहाँ पे शब्द चलता है। तो उनको ये सब एक्सपीरियंस था। इसके बाद वो पहुँचे वहाँ पे, तो उनको पता था। तो बाबू ये कहने की बात है, कुछ भी उड़ा दो, बाबू उनको घुमा ही नहीं सकता। बल्कि उल्टा मुझे कई अधिकारियों ने बताया कि जब भी हमारा हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में केस होता है, कोई सरकारों के केस चलते रहते हैं, तो जो आख्या होती है, जो हमारा जो हम कोर्ट में होते हैं, उसको हम एक बार सीएम से रन थ्रू जरूर कर लेते हैं, क्योंकि उनको प्रशासनिक समझ, उनको लीगल समझ बहुत अच्छी है।
हम्म।
और कई बार तो खुद ड्राफ्ट भी करते हैं जो Uttar Pradesh सरकार का जो जवाब होता है।
हम्म।
एक मैं आपको छोटी सी बात बताऊंगा, मैं किसी मीटिंग में मुझे बैठने का मौका मिला था, Uttar Pradesh सरकार की चल रही थी, और किसी मंत्री ने कहा कि भाई Uttar Pradesh, बिल्कुल शुरुआती समय सत्रह में, जब मैं अपनी पिछली किताब लिख रहा था, कि Uttar Pradesh में एयरपोर्ट कम है, यहाँ पे एयरपोर्ट ज़्यादा होने चाहिए। Uttar Pradesh में दो ही फंक्शनिंग अच्छे एयरपोर्ट थे, लखनऊ और बनारस। और आपने देखा है अभी एयरपोर्ट कितने सारे हैं, और जो एग्जिस्टिंग एयरपोर्ट हैं उनसे फ्लाइट्स बढ़ गई हैं।
बड़े हैं काफी।
पहले पच्चीस फ्लाइट थी, पचहत्तर फ्लाइट चलती हैं, एयरपोर्ट्स की संख्या भी बढ़ गई है, नंबर ऑफ फ्लाइट्स की भी संख्या बढ़ गई है, पच्चीस से पचहत्तर फ्लाइट्स।
हम्म।
तो अगले पाँच सात मिनट Yogi Adityanath बोले, जिसमें उन्होंने बताया कि बोइंग की क्या कैपेसिटी है, कहाँ उतर सकता है, एटीएस का क्या है, इसका क्या है, क्या टरमैक है, क्या ट्रैफिक कंट्रोल है। लोग जो वहाँ बैठे थे, ऑफिसर सब ऐसे थे कि यार ये तो पंडित जी हैं, इनको तो घंटी बजानी आती है, इनको एयरपोर्ट और एविएशन के बारे में इतना पता है। और ऐसी उनकी निपुणता शिक्षा के क्षेत्र में थी, ऐसी उनकी निपुणता खेती के क्षेत्र में थी, ऐसी उनकी निपुणता फर्टिलाइजर के बाद थी।
ब्रीफिंग भी होती होगी ना, लोग मतलब काफी अच्छी।
नहीं, ये तो मैं बता रहा हूँ, एक नॉर्मल ओपन मीटिंग में जहाँ पे कोई अभी सरकार शुरू हुई है, पंद्रह दिन हुए हैं, तो जो वो बीस साल से सांसद हैं, that's a very educated process, तो वो पूरे एक मंझे हुए व्यक्ति हैं।
हम्म। हम्म।
और गोरखपुर में वो पिछले बीस साल से पैंतालीस इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, बड़े इंस्टीट्यूशन, लार्ज स्केल इंस्टीट्यूशन।
हम्म।
अगर मैं आपको एक कॉलेज संभालने को दे दूँ, अरे
तो ये गवर्नेंस का एक्सपीरियंस हुआ ना, एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस हुआ।
एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस भी है और सरकारी कामकाज की प्रणाली का तो सांसद होने के नाते एक्सपीरियंस है, पिछले बीस साल से जो सांसद है।
और जब इतने काम करवाते हो आप तो आपको सबको पता है कैसे डील करना है सबसे।
और आपको काम पता है कि आप जब पाँच सौ लोग रोज डील कर रहे हो, किसी की स्कॉलरशिप नहीं मिली, किसी की विधवा पेंशन नहीं मिली, किसी की रिपोर्ट, आपको पता है कहाँ पे अटका, हाँ कहाँ कहाँ गम पड़ता है।
हम्म। तो आपको पता है कि कहाँ कहाँ गड़बड़ करते हैं।
तो अरे क्योंकि सोचो, जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है उससे बड़ा तो कोई एक्सपीरियंस नहीं।
हाँ।
अगर मैं दो एक एक बहुत अच्छे कॉलेज से पढ़ा लिखा डॉक्टर और एक बहुत एक्सपीरियंस डॉक्टर जिसने पिछले दस साल में हज़ारों मरीज़ देख लिए तो उसको एक्सपीरियंस से पता है ना तो यहाँ इन्होंने हज़ारों समस्याएँ देख ली हैं, संसद में बीस साल रहे हैं, चालीस institution large scale institution handle करें, जिसमें हॉस्पिटल हैं, जिसमें आयुर्वेदिक हॉस्पिटल हैं, जिसमें नर्सिंग कॉलेज है, जिसमें ब्लड बैंक है, जिसमें स्कूल है, जिसमें धर्मशालाएँ हैं, बड़ा, इतना बड़ा मठ है तो वो चालीस पैंतालीस इंस्टीट्यूशन पिछले बीस साल से मैनेज कर रहे हैं, जब वो चौबीस साल की उम्र से थे और आज तक।
हाँ। हम्म। हम्म।
और संसद में है तो ये सब एक्सपीरियंस Uttar Pradesh को काम आ रहा है। तो इसे ही तभी मैं कहता हूँ, पहले मैं इस किताब को कह रहा था कि the monk who change Uttar Pradesh, जब मैं किताब को लिखने लगा मैंने ये चेंज नहीं है, this this is transformation कोई हाँ ये ये रहा।
नहीं चेंज तो नहीं ट्रांसफॉर्मेशन हम्म। महिमा मंडल बहुत हो गया।
हाँ जी।
आ, कुछ कमियाँ बताइए।
देखिए
जो कमियाँ ये कहीं जो बदलाव आप देखते हैं मेरे को दो तीन जैसे लगते हैं कि वो अपने अ, अ, देखो politics में परसेप्शन बहुत मैटर करता है थोड़े मार्केटिंग अच्छा होना चाहिए वो थोड़ा कम है।
जी जी। हम्म
अ, और ये खबरें भी आती रहती हैं कि खटपट पार्टी के साथ ये सब है लेकिन आपके हिसाब से अ, सरकार में या दो तीन कमियाँ जो आपको सुधार अ, क्योंकि क्या होता है कि एक टर्म तो अच्छी निकाल लेते हैं जो चुन के आते हैं उनके पास फिर ये रहता है कि अरे अब क्या करें यार कुछ बचा ही नहीं फिर वही पुराने रि- चलते रहते हैं।
हम्म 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 जी। हम्म।
तो क्या बड़ा होना चाहिए दूसरी टर्म के लिए अगर जीत के आते हैं तो?
मैं आपको दो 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 तीन बातें बताता हूँ।
हम्म।
मैं जब इस किताब को लेकर उनके पास गया, लिख चुके था मैं, तो मैंने कहा कि ये शासन तो अच्छा रहा, आपकी जैसा मेरा मानना है, जितनी मेरी राजनीतिक समझ है, सरकार दोबारा आ रही है, अगली बार का क्या क्या विजन है।
हम्म। हम्म। हाँ मैनिफेस्टो।
He said only he said only one thing, he said Uttar Pradesh को एक ट्रिलियन डॉलर की economy बनाने के लिए जो भी करना पड़े। He was so focused and clear.
क्या गोल बताया उन्होंने कि किस साल तक?
हाँ मतलब अगले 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 ऐसे बिल्कुल इतनी इतनी लंबी चर्चा नहीं थी, लेकिन मैं कह रहा हूँ फोकस देखिए आप कि मुझे एक ट्रिलियन economy बनानी है, उसके लिए मुझे बिजली और अच्छी करनी पड़े, उसके लिए मुझे सड़क और अच्छे करने पड़े, उसके लिए मुझे एयरपोर्ट और बनाने पड़े, उसके लिए मुझे जो भी करना पड़े मुझे, क्योंकि देखिए ये ये बात आप क्लियर हो चुकी है, जब तक समृद्ध नहीं होगा तब तक आप वेलफेयर भी नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
समृद्धि आएगी तो उससे प्राइवेट जॉब बनेंगे, समृद्धि आएगी तो टैक्स ज़्यादा कलेक्शन होगा, टैक्स ज़्यादा कलेक्शन होगा तो अफर्मेटिव एक्शन वेलफेयर की स्कीम्स कर पाएंगे। तो समृद्धि तो ज़रूरी है ही, आपको समृद्धि करनी है, उस उस, उस व्यक्ति के दिमाग में बिल्कुल फोकस था।
हम्म।
अब जहाँ तक आती है कि क्या और एज ए लीडर, देखिए एट
क्योंकि वो जो सीएम से प्रधानमंत्री जो बनने की रास्ता है नहीं अलग नहीं है वो वो सब लोग मानते हैं कि अब योगी मोदी के बाद योगी तो वो पाटना बहुत आसान नहीं है वो इमेज ट्रांसफॉर्मेशन भी चाहिए उसके लिए बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं वो कमियां कैसे पूरी होंगी?
चलिए वो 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 तो अलग बात है, देखिए वो वो अलग अलग हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी। देखिए देखिए कमियां हैं या फिर वो नरेंद्र मोदी भी 2002 में आए थे तो उन्होंने भी बहुत सारा सीखा है ना।
लेकिन उन्होंने अपनी टीम बनाई ना एक अलग से सरकार से और पार्टी से अलग एक टीम बनाई।
हाँ टीम बनाई, हाँ टीम बनाई, टीम बनाई, लेकिन वो बनते बनते 2012 2013 हुई। तो ये पहली बार, ये पहले मंत्री नहीं रहे कभी।
हम्म हम्म।
पहले किसी पार्टी के पद पे नहीं रहे।
हम्म।
लेकिन हाँ क्योंकि ये पॉपुलर बहुत थे पार्टी के प्रचार तंत्र में थे तो पूरे देश में भ्रमण करते थे।
हम्म।
तो अभी उनका पहला काल हुआ है और Uttar Pradesh जैसा बड़ा प्रदेश, नरेंद्र मोदी का थोड़ा सा फ़ायदा था कि गुजरात का बुरा हाल नहीं था, उनको उसका गुड से बेस्ट करना था, जो उन्होंने करा।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे इतना बुरा हाल है कि कोई लो हैंगिंग फ्रूट ही नहीं है। हर फ्रूट हर फ्रूट बहुत हाई हाई फ्रंटिंग है, उसमें फिर लॉ एंड ऑर्डर खराब है, उसमें बिजली नहीं आती, उसमें सड़कें नहीं आती, उसमें एडमिनिस्ट्रेशन का हाल ऐसा है।
हम्म। तो और भी अच्छी बात है उनके लिए तो इतना सारा करने को मिल रहा है।
नहीं हाँ करना का लेकिन लो हैंगिंग फ्रूट कुछ नहीं, आपको हाँ आपको एक छोटी छोटी चीज़ करने के लिए भरसक प्रयास करना पड़ता है है ना?
ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है ना। हम्म ये तो है।
एक सिस्टम करप्ट पड़ा है पुलिस का सिस्टम एक तरह का है, उस पूरे सिस्टम को ओवरऑल करना मतलब स्टार्टिंग में उनका काम था कि नौ बजे ऑफ़िस आ जाओ भाई, मैं कॉल करूँगा दस बजे लैंडलाइन पे आपको उठाना होगा डीएमएसपी को, सब अपने कैंप ऑफ़िस से काम कर रहे हैं, तो आपको मेरे ऑफ़िस में आके थूको मत, पान की पीके मत दिखाओ ऑफ़िस में मुझे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक बेसिक जो हाइजीन है वो सेट करने में तो एक अलग स्टेबल, अब जैसे कहते हैं ना, वो टेक ऑफ़ पे पहुँच चुका है, टेक ऑफ़ पे पहुँच चुका है।
हम्म। सही कह रहे हो सही कह रहे हो।
अब बहुत सारी नई प्रणालियाँ बड़े नाम से आ सकती हैं। अब Uttar Pradesh का एक विजन हो गया है। अगर मेरी टैगलाइन देखें तो Uttar Pradesh, Uttar Pradesh में रहने वाला Uttar Pradesh का भैया एक गाली जैसा था, अब वो सम्मान का विषय। अब लोग सोचते हैं Uttar Pradesh से आए, वहाँ फिल्म सिटी बन रही है, वहाँ एक्सप्रेस वे बन रहे हैं, वहाँ एयरपोर्ट बन रहे हैं, वहाँ वहाँ एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनने जा रहा है। तो ये सब बातें Uttar Pradesh के बारे में होती हैं। Uttar Pradesh पहले केवल एक चीज़ का स्रोत था, बॉलीवुड की पिक्चरों के लिए आ, कुछ कुछ ऐसे जो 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 माफिया, उनकी जो स्टोरीज मिलती थी वो केवल बॉलीवुड की पिक्चर को इंस्पायर करती थी। अब बहुत सारा इंस्पिरेशन Uttar Pradesh से निकल रहा है।
आ, Shantanu जी इतनी विस्तार से चर्चा करने के लिए और यहाँ पे आने के लिए इतनी रात को बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद, धन्यवाद।
आ, समय निकाला आपने और सुबह फ्लाइट भी है तो आपको थोड़ा सा जल्दी छोड़ रहे हैं।
जी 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 जी। देखिए मैंने जी मैंने पिछला चार पाँच साल मेरे ख्याल से एक तरह से जिया है इसको।
आ, लेकिन शीघ्र मुलाकात करेंगे।
जब मैंने पहली अपनी किताब लिखी उसकी बहुत सारी प्रसिद्धि हुई, मैं कम से कम सौ दो सौ शहर शहरों में विदेश में गया, बहुत सारे जूम कॉल ऑनलाइन करा।
जी। हम्म। हम्म।
फिर पिछले एक डेढ़ साल से इसकी रिसर्च तो, और फिर मैंने करीब दो ढाई हज़ार टीवी डिबेट करी। तो मेरे लिए ये टॉपिक मतलब बिल्कुल मैं कुछ और कोई डिबेट हो रही होती तो मना कर देता, क्योंकि विषय ये था और आपके साथ रिकॉर्ड करने का मन था, इसलिए रात के बारह बजे में इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं।
हम्म। नहीं।
धन्यवाद।
<laughs> बहुत बहुत धन्यवाद सर, फिर से आएँगे और बात करेंगे।
जी बिल्कुल, जी धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.